Everybody and welcome to this YouTube festival, the first ever YouTube festival on this channel in which we are conducting some of the best classes ever on this YouTube channel. तो मैं आप सभी लोगों को वेलकम करता हूं सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल पे, Kreatryx यूट्यूब चैनल पे। And <clears throat> guys and welcome to the YouTube festival. अभी तक का ये पहला यूट्यूब फेस्टिवल है जो हम इस चैनल पे कंडक्ट कर रहे हैं, जिसमें कि हम बहुत ही बेहतरीन आपके लिए नए नए session, different different session conduct कर रहे हैं। सारे educator some of the best session यहां पे आप लोगों के लिए लेकर के आ रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हो कि आज मेरा यहां आने का ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव है ट्रांसफॉर्मर को कवर करना। ट्रांसफॉर्मर को कवर करेंगे मेरे भाई with theory and question, with theory and question. और ये सेशन होने वाला है हिंदी में, ये होने वाला है हिंदी के अंदर सेशन। तो ये चीज का ध्यान रखें क्योंकि लॉन्ग सेशन, लॉन्ग सेशन इंग्लिश में लेना थोड़ा सा मेरे लिए डिफिकल्ट है। तो इस सेशन को इंटरेस्टिंग बनाए रखने के लिए I will be using Hindi language, ठीक है। अब देखो, आप लोगों का काफी लोगों का क्वेरी आ रहा है सर पावर सिस्टम का क्या हुआ। मेरे भाई देखो, यूट्यूब फेस्टिवल है आज और कल, इसीलिए आज और कल कोई भी रेगुलर क्लास नहीं होगी। रेगुलर क्लास जो भी सब्जेक्ट की है, control system, EMT, power system, network, ये सारी चीजें होंगी, लेकिन मंडे से, ठीक है, मंडे से होंगी। तो मंडे को शाम साढ़े पांच बजे पहला लेक्चर पावर सिस्टम का लाइव जाएगा, ठीक है। And it will be from five thirty P M, five thirty P M, ठीक है ना। Is this clear? Is this clear? चलिए फिर शुरुआत की जाए। अब देखो आज के सेशन में मैं कहां तक कवर करने वाला हूं। ये सेशन दो हिस्सों में होने वाला है, एक आज एक कल सुबह नौ बजे। तो ये जो आज सेशन होगा, आज सेशन के अंदर हम क्या करने वाले हैं, हम लोग सिंगल फेज ट्रांसफॉर्मर कवर करने वाले हैं। और मैं वोल्टेज रेगुलेशन तक, कंस्ट्रक्शन से लेके वोल्टेज रेगुलेशन तक आपका सारा पार्ट कवर करने वाला हूं। और, और इसके अंदर हम लोग विद क्वेश्चन करने वाले हैं, विद क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं ट्रांसफॉर्मर को कवर। <coughs> इज दैट क्लियर? थोड़ा सा मेरा गला खराब है इसलिए बियर विद मी। तो चलिए सबसे पहले मेरे दोस्त लाइक बटन दबा देना। जैसा मैं देख रहा हूं व्यूअर काफी ज्यादा हैं और लाइक्स बहुत ही कम है, तो लाइक्स एक बार दबा देना।
लाइक बटन दबा दीजिए सारे के सारे। और इसके अलावा इसके अलावा मेरे भाई सभी लोग इस सेशन को शेयर कर दें, क्योंकि यूट्यूब फेस्टिवल है मेरे भाई और खुशियां बांटने से बढ़ती हैं और ये बहुत ही खुशी का दिन है जहां हम लोग ट्रांसफॉर्मर कवर कर रहे हैं। और हम लोग तो अपना फेस्टिवल इंजीनियर्स की तरह मनाते हैं, कंसेप्ट के साथ मनाते हैं, कंसेप्ट के साथ मनाते हैं अपना हम लोग फेस्टिवल। तो आज का दिन, आज का दिन मेरी यूट्यूब फैमिली के नाम, भले ही मेरा गला खराब है but I will be taking this three hours class, ठीक है, थ्री आवर्स क्लास लेने की जरूरत है, भले ही मेरा गला खराब है, ठीक है। तो सब लोग जल्दी से जल्दी यार शेयर कर दो, सारे के सारे शेयर कर दो और लाइक बटन दबा दो, सारे के सारे लाइक बटन दबा दो सारे के सारे मेरे भाई। और जितने लोग इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं वो बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये चैनल, ये चैनल जो रेवोल्यूशन क्रिएट कर रहा है मेरे भाई, लोग तो सोच भी नहीं सकते थे जो हमने यहां कर दिखाया है, जो लोग सोच भी नहीं सकते थे वो हमने यहां कर दिखाया है। और इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना कंपलसरी है, सब्सक्राइब करना कंपलसरी है। चलिए चलिए चलिए, before we start this session, जो मेरे दोस्त मुझे अभी तक नहीं जानते और इत्तेफाक से इस सेशन पे आ गए हैं, तो let me let me introduce myself. तो मेरे दोस्त, मेरा नाम है ankit goyal और मेरा gate 2014 और gate 2018 में फर्स्ट रैंक रहा है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर। और इसीलिए मेरे भाई मैं इलेक्ट्रिकल के ज्यादातर सब्जेक्ट डील करता हूं और इलेक्ट्रिकल के ज्यादातर सब्जेक्ट में आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को एनहेंस करता हूं मेरे भाई। इसके अलावा मेरे भाई मेरे को president of India gold medal दिया गया था 2013 में जब मैं ग्रेजुएट हुआ आईआईटी इंदौर से। And side by side and side by side my friend, right now I am working as a director at Unacademy for GATE department. <clears throat> लेकिन ये सब तो बातें अपनी जगह हैं, बात है कि हम लोग यहां पे क्यों हैं। We are here, we are here to celebrate the YouTube festival. और इससे अच्छा क्या दिन होगा मेरे भाई, गणपति जी का दिन है, यूट्यूब फेस्टिवल मनाने का इससे बेहतर दिन क्या हो सकता है, इससे बेहतर दिन क्या हो सकता है गणपति जी वाले दिन पे अगर हम लोग यूट्यूब फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आज हम लोग यहां जुड़े हैं ट्रांसफॉर्मर कवर करने के लिए और ये तीन घंटे के सेशन में मैं आपको single phase transformer, single phase transformer with numerical cover करा के देने वाला हूं, कवर करा के देने वाला हूं single phase transformer with numericals, ठीक है मेरे भाई।
इसके अलावा इसके अलावा मेरे भाई हम लोगों ने बैचेस स्टार्ट किए Unacademy पे, जिसमें कि कंप्लीट सिलेबस आपका कवर करा रहे हैं फॉर gate & ESE. अभी ESE का भी नया बैच स्टार्ट किया एकदम। तो जो लोग gate 2021 या ESE 2021 देना चाहते हैं या अगर gate 2022 भी देना चाहते हो तो Unacademy पे कंप्लीट बैचेस चल रहे हैं, जहां पे आपका सिलेबस फुल कवर कराया जाएगा रिवीजन के साथ, टेस्ट सीरीज के साथ, प्रैक्टिस के साथ। और अगर आप इन बैचेस का हिस्सा बनना चाहते हो तो then you have to use the code Ankit ESE। Ankit ESE code use करके आप Unacademy पे जुड़ जाना और इस कोड के साथ आपको 10% ऑफ मिलेगा। अदर देन that आप और हम कनेक्ट हो जाएंगे, जिससे कि साथ मिलके जान लगा देंगे और gate exam में टॉप रैंक निकाल देंगे। Unacademy Subscription के साथ आपको क्या-क्या मिलता है? आपको मिलते हैं डेली प्रैक्टिस पेपर जो कि हर टीचर प्रोवाइड करता है, आपको मिलता है टेस्ट सीरीज, आपको मिलती है वीकली क्विजेस, आपको मिलता है, आपको मिलता है मेरे भाई इसके अलावा वीकली क्विजेस के अलावा previous year question, practice question, ये सारी चीजें, crash course, rank improvement batch, everything with Unacademy subscription, with Unacademy subscription. तो मैं तो कहूंगा भाई मेरे एक सब्सक्रिप्शन के अंदर इतना कुछ, ये गजब की बात है और that is only possible with Unacademy. ठीक है। इसके अलावा मेरे भाई अगर आप, अगर आप फ्री कंटेंट एंजॉय करना चाहते हो और सबसे बढ़िया टॉपिक सबसे बढ़िया एजुकेटर से पढ़ना चाहते हो तो Unacademy ऐप डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वहां पे बहुत सारी फ्री क्लासेस लगाई गई हैं। मैंने खुद वहां पे three phase circuit, MOSFET analysis, transient analysis, transfer function, synchronous transmission distribution, stability, ये सारे टॉपिक कवर करके रखे हैं। कोर के काफी सारे टॉपिक प्रेजेंट है Unacademy लर्निंग ऐप पे, तो डाउनलोड करो, मुझे फॉलो करो और फ्री लेक्चर देखो दिन पे दिन, पूरा पूरा दिन आप फ्री लेक्चर्स देख सकते हो। इतना content free of cost available है Unacademy लर्निंग ऐप पे। <coughs> ठीक है, चलिए शुरू किया जाए। अब देखो सबसे पहले जब हम लोग शुरू कर रहे हैं तो मैं आपको यह बता दूं कि आज मैं क्या-क्या कवर करने वाला हूं। तो आज हम लोग transformers के अंदर क्या-क्या कवर करने वाले हैं, let me tell you that. आज हम लोग कवर करने वाले हैं कंस्ट्रक्शन, ठीक है, सेकंड, इसके बाद आइडियल ट्रांसफॉर्मर, इसके बाद प्रैक्टिकल ट्रांसफॉर्मर, ठीक है, इसके बाद मेरे भाई इक्विवेलेंट सर्किट, इसके बाद टेस्टिंग, इसके बाद लॉसेज एंड एफिशिएंसी, और आज का लास्ट टॉपिक होगा वोल्टेज रेगुलेशन। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक, ये सारे टॉपिक आज हम लोग कवर करने वाले हैं along with the question, along with the question. ठीक है, सीधे सीधे क्वेश्चंस और थ्योरी दोनों चीजें कवर कराऊंगा और ये सारे पॉइंट्स बताऊंगा जो आपको एग्जाम के अंदर याद रखने होते हैं। जब कभी आप एग्जाम देने जाते हो, क्या-क्या पॉइंट अपने माइंड में लेकर के जाओगे और कैसे कैसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे, ये सारी चीजें इस सेशन के अंदर होने वाली है मेरे भाई। तो अगर आपने ट्रांसफॉर्मर एटलीस्ट एक बार कभी ना कभी पढ़ा है तो आपके लिए ये सेशन बहुत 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 ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इससे ज्यादा हेल्पफुल आपके लिए कुछ भी नहीं होगा। बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी मेरे भाई, हर लेक्चर की पीडीएफ मिलती है, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी, don't worry. Now let's start, let's crack it everybody, just write once, let's crack it. And everybody hit the like button, everybody hit the like button guys. Like अभी भी कम दिख रहे हैं, बच्चे ज्यादा हैं, लाइक कम है, बहुत नाइंसाफी है, बहुत ज्यादा नाइंसाफी है मेरे भाई। लाइक तो सबका आ जाना चाहिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं ट्रांसफॉर्मर क्या चीज होती है। ट्रांसफॉर्मर एक ऐसी डिवाइस है जो कि एक सर्किट से दूसरे सर्किट पावर ट्रांसफर करती है, लेकिन फ्रीक्वेंसी को कायम रखते हुए, फ्रीक्वेंसी को ना बदलते हुए ये पावर को ट्रांसफर करती है एक सर्किट से दूसरे सर्किट, एक सर्किट से दूसरे सर्किट, ठीक है। तो इसके अंदर खासियत क्या है, ये दोनों साइड के सर्किट के बीच में आइसोलेशन प्रोवाइड करता है, यानी कि बिना दोनों सर्किट एक्चुअली कनेक्ट हुए फिर भी पावर फ्लो करती है। आपको लगेगा जो लोग पहली बार सुनेंगे, अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई ये क्या चीज है, ये क्या चीज है।
कि भाई कैसे बिना कनेक्ट हुए पावर फ्लो कर गई, तो मेरे भाई बिल्कुल बिना दोनों वाइंडिंग या बिना दोनों सर्किट कनेक्ट हुए पावर फ्लो करती है by means of magnetic field, by means of magnetic field. तो मेरे भाई देखो, मशीन्स के अंदर या किसी भी सिस्टम में तीन तरह की कपलिंग होती है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, मैग्नेटिक। इलेक्ट्रिकल कपलिंग का मतलब यह होता है जब दो वाइंडिंग या दो सिस्टम या दो डिवाइसेस आपस में डायरेक्टली कनेक्ट हो, आपस में डायरेक्टली कनेक्ट हो, यानी कि उनके बीच में करंट फ्लो करे। अगर दो वाइंडिंग के बीच में या दो सिस्टम के बीच में करंट फ्लो करता है, दैट इज इलेक्ट्रिकल कपलिंग। और वहीं अगर दो चीजों को फिजिकली जोड़ दिया जाए और अब ये साथ में मोशन करें, अब अगर ये साथ में मोशन करें then it is mechanical coupling. और अगर दोनों डिवाइसेस या दोनों सिस्टम के बीच में मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट करे, मैग्नेटिक फ्लक्स एग्जिस्ट करे, दैट इज मैग्नेटिक कपलिंग। तो मेरे भाई तीन तरह की कपलिंग देखी जाती है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, मैग्नेटिक। और मेरे भाई, और मेरे भाई इसके अलावा जिस सर्किट में सप्लाई से पावर आएगी दैट इज प्राइमरी, और जिस सर्किट से लोड में पावर जाएगी दैट इज सेकेंडरी। तो दो पार्ट्स होंगे एक ट्रांसफॉर्मर के, primary and secondary. Primary which takes the power from the supply, secondary which delivers power to the load, which delivers power to the load. अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि मैग्नेटिक कपलिंग होती कैसे है। मैग्नेटिक कपलिंग मेरे भाई होती कैसे है, लेट्स सी दिस। देखो जैसे ये मान लो ये कोई एक कोर का मटेरियल है, ये कोई एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, ये कोई एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है मेरे भाई। अब इसके ऊपर ये हमारी वाइंडिंग आ गई और ऐसे ही इसके ऊपर मेरे भाई दूसरी वाइंडिंग आ गई, ठीक है। अब देखो इसके अंदर क्या होगा, अगर इसके अंदर करंट जाता है लाइक दिस, तो इससे क्या होगा, अगर ऐसे करंट जा रहा है, ऐसे करंट जा रहा है, तो इसका जो मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा that will be to the left. अगर करंट ऊपर जा रहा है तो flux will be to the left, flux will be to the left, ठीक है। फ्लक्स मेरे बंधु लेफ्ट में आएगा, कुछ इस टाइप से आएगा, ठीक है, तो अब ये देखो, ये जो फ्लक्स है ये ग्रीन वाली वाइंडिंग से भी पास हो रहा है, ये जो फ्लक्स है ये ग्रीन वाली वाइंडिंग से भी पास हो रहा है, और अगर ये ग्रीन वाली वाइंडिंग से भी पास हो रहा है, ये अगर ये ग्रीन वाली वाइंडिंग से भी पास हो रहा है मेरे भाई, तो that means magnetic field is common between the two windings and this is called as your magnetic coupling. This is called as your magnetic coupling. ठीक है, अगर एक ही फ्लक्स, अगर एक ही फ्लक्स दोनों वाइंडिंग को लिंक करे, अगर एक ही फ्लक्स दोनों वाइंडिंग को लिंक करे या एक ही मैग्नेटिक फील्ड दोनों को क्रॉस करे, then it is said to be magnetic coupling, magnetic coupling. ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ा जाए। अब देखो, जब कंस्ट्रक्शन की बात आती है तो मेरे भाई ट्रांसफॉर्मर कंस्ट्रक्शन के अंदर दो हिस्से सबसे ज्यादा जरूरी हैं, दो हिस्से सबसे ज्यादा जरूरी हैं। First one, first one is the core, second one is the winding. First one is the core, second one is the winding. ये दो हिस्से सबसे ज्यादा जरूरी हैं जिसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात की जाती है। तो हम लोग ये कहते हैं ट्रांसफॉर्मर के अंदर दो वाइंडिंग प्राइमरी और सेकेंडरी एक कोर के ऊपर वाउंड कर दी जाती है, and that is how a transformer looks like. कि एक कोर के ऊपर, एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर दो वाइंडिंग हम लोग वाइंड कर देते हैं, that is basically called as your transformer. तो हमें यहां दो चीजों के बारे में बात करनी पड़ती है, एक तो कोर और एक वाइंडिंग, एक तो कोर और एक वाइंडिंग। अब ये कोर के बारे में अगर बात की जाए तो कोर क्या होता है? कोर एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से बनता है जिसका काम ये होता है, जिसका काम ये होता है कि फ्लक्स को कैरी करना है, दोनों वाइंडिंग के बीच में फ्लक्स को कैरी करना है। ये काम किसका होता है? कोर का। ये किससे बनता है? ये बनता है एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से, और इसकी परमिएबिलिटी बहुत ज्यादा हाई होती है, इसकी रिलक्टेंस बहुत ज्यादा लो होती है, इसकी रिलक्टेंस बहुत ज्यादा लो होती है, और इसका हिस्टेरेसिस लॉस भी काफी कम होता है। ये क्या होता है हिस्टेरेसिस लॉस, इस पे भी मैं बात करूंगा आप लोगों से। बट हाई परमिएबिलिटी का मतलब है जो रिलक्टेंस है L by mu A, this reluctance will be very very low. ये जो हाई परमिएबिलिटी है, देखो जनरली आयरन की जो रिलेटिव परमिएबिलिटी होती है, ये जो आयरन की रिलेटिव परमिएबिलिटी होती है ये ढाई हजार से लेके चार हजार तक होती है।
So it is that high. इतना ज्यादा हाई परमिएबिलिटी होता है जो ट्रांसफॉर्मर का हमारा कोर मटेरियल होता है, और इसी वजह से इसका रिलक्टेंस काफी कम जाता है। तो यहाँ पे मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ मेरे भाई कि आप सभी को रिलक्टेंस का फॉर्मूला पता होना चाहिए। Reluctance you should everybody know that it is L by mu naught mu R A. ये रिलक्टेंस का एक्सप्रेशन होता है in case of any material, in case of any material. ठीक है, अब हम लोग बारी-बारी से बात करेंगे। पहले कोर कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करूँगा और बाद में बात करूँगा मैं वाइंडिंग के कंस्ट्रक्शन के बारे में। ठीक है, सबसे पहले मैग्नेटिक कोर के बारे में बात करते हैं। तो देखो, जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है बोर्ड पे, मैंने कोर का डायग्राम आपको शो किया है। तो कोर के अंदर क्या होता है, कोर के अंदर क्या होता है, पतली पतली लैमिनेशन होती है। ये लैमिनेशन का क्या मतलब होता है? लैमिनेशन का मतलब ये होता है मेरे भाई, लैमिनेशन का मतलब ये होता है पतली पतली शीट जिन्हें जोड़ करके बड़ा सा ब्लॉक बना दिया जाए, वो हर पतली शीट को लैमिनेशन कहते हैं। उस हर पतली शीट को लैमिनेशन कहते हैं। और ये जो लैमिनेशन होती है, और ये जो लैमिनेशन होती है मेरे भाई, laminations are, are 0.35 mm thick. आप समझ सकते हो कितनी पतली लैमिनेशन है, 1 मिलीमीटर से भी पतली, फॉर 50 हर्ट्ज, फॉर 50 हर्ट्ज, 50 हर्ट्ज के लिए पॉइंट पैंतीस एम एम, पॉइंट पैंतीस एम एम की लैमिनेशन ली जाती है और इन सबको एक साथ कस दिया जाता है by means of screws and bolts. By means of screws and bolts इनको साथ में कस के एक पूरा कोर मटेरियल बनाया जाता है, पूरा एक कोर मटेरियल बनाया जाता है। अब ये जो लैमिनेशन होती है ये किससे बनी होती है? Laminations are made of, are made of silicon steel. अब आप कहोगे सर ये थिकनेस कैसे डिसाइड हुई, सिलिकॉन स्टील या फिर सीआरजीओ स्टील? आप कहोगे सर ये थिकनेस कैसे डिसाइड हुई, तो मैं कहूँगा मेरे भाई यहाँ पे आपको एडी करंट लॉस का फॉर्मूला पता होना चाहिए। Pi square F square B M square T square by six rho, by six rho. तो हम क्या कहते हैं, as frequency increases eddy current loss increases, so T must be reduced, T must be reduced to reduce Eddy current loss. इसका मतलब जितना ज्यादा आप फ्रीक्वेंसी पे काम करोगे उतनी पतली लैमिनेशन की थिकनेस लेके चलना पड़ेगा, तभी हमारा एडी करंट लॉस कम रहेगा। ठीक है, तभी हमारा एडी करंट लॉस कम रहेगा, वरना फ्रीक्वेंसी बढ़ने के साथ एडी करंट लॉस बढ़ जाएगा। अब आप कहोगे सर फ्रीक्वेंसी क्यों बढ़ेगी, ये तो पावर सिस्टम की फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज। तो मेरे भाई मैं बात यहां पावर सिस्टम की नहीं कर रहा हूं, मैं बात यह कर रहा हूं कि अगर मान लो ट्रांसफॉर्मर आप कम्युनिकेशन में यूज कर रहे हो, ठीक है, अगर मान लो आप कम्युनिकेशन के अंदर ट्रांसफॉर्मर यूज कर रहे हो, यानी हाई फ्रीक्वेंसी पे यूज कर रहे हो, तब आपको और पतली लैमिनेशन लेनी पड़ेगी, तब आपको और पतली लैमिनेशन लेके चलना पड़ेगा, और इसीलिए ताकि एडी करंट लॉस कम रहे। ठीक है, तो जितनी पतली शीट बनाओगे उतनी कम थिकनेस ऑफ लैमिनेशन, उतना ही कम एडी करंट लॉस, उतना ही कम आपका एडी करंट लॉस। ये बात क्लियर हुई? ठीक है, अब देखो इसके अंदर क्या होता है मेरे भाई, ये देखो अगर करंट ऐसे जा रहा है, मैं रेड में दिखा देता हूं आपको ताकि आप देख पाओ, ऑरेंज में कर लेते हैं। मान लो करंट ऐसे जा रहा है, तो करंट अगर ऐसे जा रहा है तो इसका मैग्नेटिक फ्लक्स ऊपर बनेगा, मैग्नेटिक फ्लक्स जो बनेगा उसकी डायरेक्शन कुछ ऐसे आएगी, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो ये जो कोर होता है ये मैग्नेटिक फील्ड को कैरी करता है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स को कैरी करता है, और उसकी डायरेक्शन कैसे आती है, करंट के हिसाब से आती है। करंट के हिसाब से मेरे भाई इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड आती है, और वो मैग्नेटिक फील्ड दोनों ही वाइंडिंग से पास करती है, दोनों ही वाइंडिंग से पास करती है। अब क्या होता है मेरे बंधु, ये जो लैमिनेशन होती है ताकि इनके बीच में एडी करंट ना फ्लो करे, यानी एडी करंट एक लैमिनेशन से दूसरी लैमिनेशन ना जाए, इनके बीच में दिया जाता है इंसुलेशन, इनके बीच में दिया जाता है insulation. There is insulation between lamination. अब कौन सा इंसुलेशन हम लोग देते हैं? हम लोग देते हैं जापान वार्निश, जापान वार्निश, ठीक है, oxide paint, China clay, और इम्प्रेग्नेटेड पेपर, ठीक है, ये लैमिनेशन यूज किए जाते हैं मेरे भाई। और हमेशा ये ध्यान रखा जाता है, हमेशा ये ध्यान रखा जाता है कि ये जो लैमिनेशन है ये बहुत ज्यादा टाइटली कसे गए हैं ताकि इनके बीच में एयर गैप ना रहे, ठीक है। Lamination must be tightly riveted so that there is no air gap, so that there is no air gap between the lamination. और क्योंकि अगर एयर गैप आ गया तो रिलक्टेंस बढ़ जाएगी, और रिलक्टेंस बढ़ने से क्या नुकसान है? अगर देखो मैं यहां पे एक क्वेश्चन आपको दूं, what happens, what will happen, what will happen if air gap comes in a transformer? क्या होगा एयर गैप के आ जाने से? तो मेरे भाई मैं क्या कहूंगा, एयर गैप की परमिएबिलिटी होती है लो, एयर गैप की परमिएबिलिटी होती है low, permeability of air gap is actually mu naught, जिसकी वजह से इसकी रिलक्टेंस होती है हाई। परमिएबिलिटी कम है तो रिलक्टेंस होती है हाई। अब हम कहते हैं if, if for a given voltage, किसी भी एक गिवन वोल्टेज के लिए फाई जो है, फाई फिक्स होगा, वोल्टेज के अनुसार फाई फिक्स होगा, तो ये जो रिलक्टेंस है ये कैसे इंपैक्ट करेगी? N I mu into equal to phi into S. I mu कहलाता है मैग्नेटाइजिंग करंट, आई म्यू कहलाता है आपका मैग्नेटाइजिंग करंट। अब ये मैग्नेटाइजिंग करंट क्या चीज होती है? मैग्नेटाइजिंग करंट का मतलब होता है current required to produce flux, current required to produce flux, ठीक है। तो इसके अंदर अगर रिलक्टेंस बढ़ गई, इसके अंदर अगर रिलक्टेंस बढ़ गई तो आई म्यू भी मेरे बंधु बढ़ जाएगा, यानी ज्यादा करंट की जरूरत पड़ेगी फ्लक्स बनाने के लिए, ज्यादा करंट की जरूरत पड़ेगी फ्लक्स बनाने के लिए। That is why, that is why air gap should never come in a transformer. Air gap आना ही नहीं चाहिए किसी भी हालत में एक ट्रांसफॉर्मर के अंदर, ठीक है। ये बात याद रखिएगा, वरना मैग्नेटाइजिंग करंट वुड बी हाई।
अब देखो कितनी तरह के ट्रांसफॉर्मर के कोर होते हैं मेरे भाई। मेरे पीछे आपको दिख रहा होगा ये जो कोर है इसे कहते हैं कोर टाइप ट्रांसफॉर्मर। क्या कहते हैं इसे? Core type transformer. और यहां पे क्या होता है? Shell type, shell type. अब देखो मैं ये नहीं कहूंगा ये कोर टाइप का एकदम एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेशन है, रेदर देन कोर टाइप ये क्या बता रहा है, ठीक है, इसको मैं ये नहीं कहूंगा ये एग्जैक्टली कोर टाइप है, बल्कि मैं इसको ये कहूंगा ये बता रहा है आपको कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग के बारे में। ये आपको बता रहा है कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग के बारे में। कैसे? देखो कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग क्या होती है मेरे बंधु, कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग क्या होती है, ये दिख रहा है ये व्हाइट वाला जो लेयर है ये है इंसुलेशन। ये क्या है? इंसुलेशन। इस इंसुलेशन पे आपने एक कॉइल लगाई, इस इंसुलेशन पे आपने एक कॉइल लगाई, ठीक है, इंसुलेशन पे आपने एक कॉइल लगाई। फिर दूसरा व्हाइट वाला रीजन देखो, दूसरा इंसुलेशन डाला, उसके ऊपर दूसरी कॉइल लगाई, एक इंसुलेशन फिर एक कॉइल फिर दूसरा इंसुलेशन फिर दूसरी कॉइल। इसे कहते हैं कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग, जो कि कोर टाइप के ट्रांसफॉर्मर के अंदर लगती है। ये दूसरा है शेल टाइप, दूसरा है शेल टाइप। इसमें क्या होता है कि बाहर हमारे पास दो लिम्स होती हैं, इसे बोलते हैं आउटर लिम्ब, इसे क्या बोलते हैं? आउटर लिम्ब। और ये जहां वाइंडिंग है, this is called as central limb, this is called as your central limb. अब इस पे कॉइल कैसे लगाई जाती है? इस पे पहले एक कॉइल रख दी लो वोल्टेज, उसके नीचे हाई वोल्टेज, उसके नीचे फिर से लो वोल्टेज। और ये जो आपको व्हाइट व्हाइट वाला रीजन दिख रहा है, this is actually your insulation, this is actually your insulation which is separating the two windings, which is separating the two winding. तो यहां पे हम जो कॉइल का यूज करते हैं मेरे भाई, जिस कॉइल का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं सैंडविच वाइंडिंग। क्या कहते हैं? सैंडविच वाइंडिंग। यानी जहां हाई वोल्टेज वाइंडिंग दो एलवी वाइंडिंग के बीच में सैंडविच कर दी जाए, दबा दी जाए, that is called as your sandwich winding, that is called as your sandwich winding. अब मैं आपको बताता हूं इनके मैग्नेटिक सर्किट्स के बारे में, इनका मैग्नेटिक सर्किट कैसा दिखेगा इस पे हम बात करते हैं। देखो कोर टाइप ट्रांसफॉर्मर के अंदर क्या होता है, ऐसे हमारे दो बॉक्सेस आ गए। अब देखो बंधु इसके अंदर क्या होगा। इसके अंदर सबसे पहले आप डालते हो एलवी वाइंडिंग। मैंने बताया ना कॉन्सेंट्रिक कॉइल क्या होती है। देखो इस टाइप से एलवी वाइंडिंग आ जाती है, ये एलवी वाइंडिंग आ गई, ठीक है। अब इसके बाद बंधु इस पे डालोगे आप एचवी वाइंडिंग, एचवी वाइंडिंग, ये हाई वोल्टेज वाली वाइंडिंग दिखा दी भाई हमने, ठीक है। ऐसे ही दूसरे लिम्ब पे, दूसरे लिम्ब पे माने दूसरी साइड पे भी आप पहले अंदर की तरफ डालोगे एलवी, अंदर की तरफ आप डालोगे एलवी। चलो मैं इसी को ड्रॉ कर देता हूं। ये अंदर की तरफ आपने डाली एलवी, अब इसके ऊपर की तरफ आप डालोगे एचवी, ठीक है। इसी को कॉन्सेंट्रिक कहते हैं, इसी को कॉन्सेंट्रिक कहते हैं, ठीक है मेरे भाई। अब देखो इसके अंदर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि अंदर आएगी एलवी कॉइल, अंदर क्या आएगी हमेशा लो वोल्टेज वाइंडिंग, और बाहर क्या आएगी हमेशा एचवी वाइंडिंग। अब आप कहोगे सर हम तो ऐसा देखते हैं कि एक लिम्ब पे एक वाइंडिंग, दूसरी लिम्ब पे दूसरी वाइंडिंग, तो मेरे भाई गलत देखते हो, गलत देखते हो। सही डायग्राम ये होता है जहाँ अंदर आती है एलवी, बाहर आती है एचवी। यहाँ पे एलवी के आधे टर्न्स लगाए जाते हैं और आधे एचवी के। सिमिलरली यहाँ भी आधे एचवी के और आधे एलवी के, तो आधे आधे टर्न्स दोनों लिम्ब पे बांट दिए जाते हैं, आधे आधे टर्न्स दोनों लिम्ब पे बांट दिए जाते हैं। अब इसके अंदर खासियत ये होती है मेरे बंधु, इसके अंदर खासियत ये होती है कि जो भी फ्लक्स बनता है, जो भी फ्लक्स बनता है वो पूरे रास्ते में सेम रहता है, सेम रहता है। इसीलिए इसे कह दिया जाता है series magnetic circuit, series magnetic circuit.
ठीक है, पूरे ट्रांसफॉर्मर के कोर में एक ही फ्लक्स रहेगा, पूरे ट्रांसफॉर्मर के कोर में एक ही फ्लक्स रहेगा, इसीलिए कहेंगे series magnetic circuit, series magnetic circuit मेरे भाई। अब ऐसे ही देखो शेल टाइप का मैग्नेटिक सर्किट, शेल टाइप का मैग्नेटिक सर्किट बना लेते हैं। ठीक है, कुछ इस टाइप से बनता है मेरे भाई। अब इसके अंदर जब वाइंडिंग आएगी तो पहले देखो एलवी आएगी, पहले एलवी आ गई आपकी, ठीक है। अब इसके नीचे आप डालोगे एचवी, अभी मैंने आपको दिखाया सैंडविच कॉइल कैसी दिखती है, ठीक है। एचवी माने ज्यादा टर्न्स वाली कॉइल आ गई। फिर फिर से एलवी आएगी, ये फिर से एलवी आ गई बंधु, ठीक है। अब इसके नीचे फिर से एचवी आएगी, मल्टीपल टाइम्स आते हैं। अब इसके नीचे फिर से एलवी डाल देंगे। ये चीज क्लियर हो रही है? तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, एलवी और एचवी सैंडविच कर दिए गए हैं। HV is sandwiched between the LV winding. और यहाँ फ्लक्स का क्या होगा, यहाँ फ्लक्स का क्या होगा बंधु, यहाँ पे फ्लक्स दो हिस्सों में बट जाएगा कुछ इस टाइप से। एक फ्लक्स अपना क्लोज पाथ लेफ्ट से कंप्लीट करेगा और दूसरा करेगा राइट से, दूसरा करेगा राइट से। ये समझ आया? तो यहाँ पे अगर बंधु फ्लक्स फाई है तो बाकी दोनों रास्ते कितना कितना जा रहा है, phi by two, phi by two. यहाँ फ्लक्स डिवाइड हो जाने के कारण ही इसे कहा जाता है पैरेलल मैग्नेटिक सर्किट। इसे क्या कहा जाता है? Parallel magnetic circuit. ठीक है। <coughs> अब इसके अंदर देखो, अगर हमें बी सेम रखना है, बी सेम रखना है, तो अगर मैंने बोला एरिया है फाइव बाय बी, तो जहाँ बाहर वाले लिम्ब के अंदर फ्लक्स है फाइव बाय टू, तो वहाँ एरिया कितना हो जाएगा, A by two, A by two. तो ये जो बाहर वाली लिम्ब होती है इनका एरिया ए बाय टू होता है और इसका एरिया होता है ए, इसका एरिया होता है ए।
Is that clear? Is that clear कि किस तरीके से एक शेल टाइप ट्रांसफॉर्मर के अंदर फ्लक्स जाता है? इसके अंदर सैंडविच वाइंडिंग यूज होती है और यहां पे यूज होती है आपकी कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग, और ये आपकी एचवी है रेड वाली और ये ब्लू वाली एलवी। ठीक है, मैंने आपको दिखाया भी है सैंडविच कॉइल कैसी दिखती है और कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग कैसी दिखती है। <coughs> निकिता, बी सेम रखा जाता है, बी सेम अपने आप नहीं होता। बी क्यों सेम रखते हैं? ताकि जो मटेरियल की मैक्सिमम कैपेसिटी है उस पे ऑपरेट किया जा सके, जो कि सीआरजीओ स्टील के लिए होती है 1.6 टेस्ला। तो आप मैक्सिमम पे ऑपरेट करना चाहते हो और that is why B is kept at the maximum value, B is kept at the maximum value. अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है मेरे भाई? इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है? कोर टाइप की कंस्ट्रक्शन आसान होती है, शेल टाइप की कंस्ट्रक्शन डिफिकल्ट होती है। शेल टाइप की कंस्ट्रक्शन डिफिकल्ट होती है। कोर टाइप के अंदर कम मैकेनिकल सपोर्ट होता है क्योंकि कोर के चारों तरफ वाइंडिंग है। कोर को चारों तरफ से किसने घेरा हुआ है? वाइंडिंग ने। शेल में वाइंडिंग को घेरा हुआ है कोर ने, तो उसका मैकेनिकल बैलेंस, मैकेनिकल सपोर्ट ज्यादा होता है। कोर को रिपेयर करना आसान है क्योंकि वाइंडिंग बाहर है। शेल को रिपेयर करना डिफिकल्ट है क्योंकि वाइंडिंग अंदर है। कोर के अंदर बेटर कूलिंग है अगेन क्योंकि वाइंडिंग बाहर है, हीट इजीली एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। इसको कूलिंग करना डिफिकल्ट है क्योंकि वाइंडिंग अंदर है तो हीट का रेडिएशन टफ है। इसका application high voltage high power पे होता है, इसका application low voltage low power पे होता है। अब आप कहोगे सर कोर के अंदर हाई वोल्टेज कैसे हुआ? तो मेरे भाई कोर के अंदर हाई वोल्टेज इसलिए हुआ क्योंकि उसके अंदर टर्न्स, उसके अंदर टर्न्स आधे आधे दोनों लिम्ब पे डिवाइडेड हैं, तो आप ज्यादा टर्न्स यूज कर सकते हो और voltage is directly proportional to the number of turns, इसीलिए उसका वोल्टेज भी ज्यादा हुआ जिसके टर्न्स ज्यादा हुए। ठीक है, इसीलिए हाई वोल्टेज हाई पावर और इधर लो वोल्टेज लो पावर। अब इसके अंदर ये इंसुलेशन है, लेस इंसुलेशन रिक्वायर्ड। आप कहोगे सर ये कैसे हो गया, अभी तो आप बोल रहे हो वोल्टेज ज्यादा और इंसुलेशन कम बता रहे हो। तो मेरे भाई देखो कंपैरिजन कुछ ऐसे होता है, अगर इंसुलेशन बराबर लें तो कोर के अंदर वोल्टेज ज्यादा बनेगी क्योंकि उसके अंदर टर्न्स दोनों तरफ है, यानी दोनों में बराबर बराबर इंसुलेशन लगाएं तो ज्यादा वोल्टेज किसकी, कोर की, ज्यादा वोल्टेज किसकी, कोर की। और अगर दोनों में वोल्टेज बराबर रखें तो कोर के अंदर इंसुलेशन कम लगेगा, यानी इंसुलेशन कंपैरिजन करते वक्त वोल्टेज सेम रखो और वोल्टेज कंपैरिजन करते वक्त इंसुलेशन सेम रखो, इस बेसिस पे डिफरेंस है।
अब इसके अंदर हमने बोला कोर टाइप में ज्यादा कॉपर लगता है, ज्यादा कॉपर लगता है। क्यों ज्यादा कॉपर लगता है? देखो, क्योंकि ये बाहर वाली वाइंडिंग का सरकमफेरेंस ज्यादा बनेगा, ये बाहर वाली वाइंडिंग अंदर वाली के ऊपर लपेटी गई है। ज्यादा सरकमफेरेंस का मतलब है इसके अंदर वायर की लेंथ ज्यादा यूज की जाएगी, वायर की लेंथ ज्यादा यूज की जाएगी, ठीक है, इसीलिए मोर कॉपर। और ये बात मैंने आपको बता दी, कोर टाइप में वाइंडिंग बाहर कोर अंदर, शेल टाइप में कोर बाहर वाइंडिंग अंदर। ये मेन डिफरेंसेस होते हैं कोर टाइप और शेल टाइप ट्रांसफॉर्मर के अंदर। अब इसके बाद आते हैं कोर के क्रॉस सेक्शन पे। कोर के क्रॉस सेक्शन पे अब देखो मेरे भाई, जो छोटे ट्रांसफॉर्मर होते हैं, smaller transformer use rectangular cross sectional area, use rectangular cross section, ठीक है। छोटे transformer rectangular cross section use करते हैं, लेकिन ideally, ideally cross section must be circular. अब आप कहोगे भाई सर्कुलर क्यों सर, हमने तो रेक्टेंगल ही देखा है, हमने तो रेक्टेंगल ही देखा है, फिर ये सर्कल कहां से आ गया मेरे बंधु, सर्कल कहां से आ गया? तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा मेरे भाई कि अगर आप सर्कल लेते हो, अगर आप सर्कल लेते हो तो आपका रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन से छोटा कोर बनता है। देखो कैसे, हाँ अब ये देखो, ये जो सर्कुलर कोर है, ये है सर्कुलर और ये है आपका रेक्टेंगुलर। तो आप यहां पे क्या देख सकते हो मेरे भाई, यहां पे दो चीजें ऑब्जर्व कर सकते हो कि सर्कुलर का लेस सरकमफेरेंस होता है, ठीक है, और लेस एरिया आ रहा है। अब इन दोनों का कॉन्सिक्वेंस क्या है? लेस सरकमफेरेंस है तो जब इस पे वाइंडिंग बांधी जाएगी, जब इस पे वाइंडिंग बांधी जाएगी तो वायर कम लगेगी। जब इस पे वाइंडिंग बांधी जाएगी तो it requires less copper material, और जब कॉपर ही कम लगेगा तो इसके अंदर कॉपर लॉस भी कम होंगे, इसके अंदर कॉपर लॉस भी कम होंगे। लेस एरिया का मतलब है कोर मटेरियल कम लगेगा। अगर इसके अंदर कोर मटेरियल कम लगेगा मेरे भाई तो Less core volume, less core volume. और अगर कोर की वॉल्यूम कम हुई तो इसके अंदर less core loss, core loss भी आपका कम होगा, कोर लॉस भी आपका कम होगा। तो ideally circular cross section use करने से कोर और कॉपर दोनों लॉस कम हो जाते हैं, जिस कारण से आप कह सकते हो एफिशिएंसी बढ़ जाती है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है। और मटेरियल कम लग रहा है तो ये भी कह सकते हो कॉस्टिंग गिर जाएगी, कॉस्टिंग गिर जाएगी। लेकिन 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 यहां पे एक कैच है मेरे भाई। अब ये कैच क्या है कि अगर आपने सर्कुलर क्रॉस सेक्शन लिया तो सारी जो इंसुलेशन बनेगी, लैमिनेशन बनेगी, वो सारी लैमिनेशन का साइज अलग-अलग आएगा, सारी लैमिनेशन का साइज अलग-अलग आएगा। अगर सारी लैमिनेशन अलग-अलग साइज की बनेंगी तो उससे क्या होगा, उससे आपकी कॉस्टिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी एंड that is impractical. यानी अलग-अलग शीट अलग-अलग साइज की मैन्युफैक्चर करानी पड़ेगी, which is not at all practical, which is not at all practical. तो प्रैक्टिकल की तरफ जाते हैं, हम चलते हैं क्रूसीफॉर्म कोर पे, क्रूसीफॉर्म कोर पे। अब इसमें हम क्या कह देते हैं बंधु कि सर्कल ना सही, सर्कल का जितना बढ़िया अप्रोक्सीमेशन उतना ही बेहतर है। अब देखो कैसे सर्कल का अप्रोक्सीमेशन कैसे करेंगे। अब देखो जैसे हम लोगों ने ये कोर मटेरियल ले लिया बंधु, अब इसके अंदर अगर ध्यान दोगे ये एग्जैक्टली रेक्टेंगल भी नहीं है और ये एग्जैक्टली सर्कल भी नहीं है, लेकिन एक रेक्टेंगल से मच क्लोजर है सर्कल के। एक रेक्टेंगल सर्कल के इतना करीब कभी नहीं होता जितना ये है। और इसके अंदर अगर लैमिनेशन का साइज देखोगे तो दो साइज की लैमिनेशन की जरूरत पड़ने वाली है, which is much better than all lamination of different sizes. ठीक है, तो इसको हम लोग जानते हैं स्टेप्ड कोर के नाम से, स्टेप्ड कोर और क्रूसीफॉर्म कोर। ठीक है, अब मेरे भाई इसके अंदर अगर आपको सर्कल के और क्लोज जाना है, अगर सर्कल के और क्लोज जाना है तो और ज्यादा स्टेप्स ले लो। और ज्यादा स्टेप्स कैसे लोगे, और ज्यादा स्टेप्स कैसे लोगे, कुछ इस टाइप से, कुछ इस टाइप से आप अपने स्टेप्स को भी बढ़ा सकते हो।
अब यहाँ तीन स्टेप हो जाएँगे। अगर ये पिंक वाला डिजाइन लेते हो तो ये थ्री स्टेप्ड कोर हो जाएगा, और अभी अगर ये ब्लू वाला डिजाइन लेते हो that is a two stepped core, that is a two stepped core. तो जो टू स्टेप्ड कोर होता है, जो आपका टू स्टेप्ड कोर होता है, इसी को कहते हैं क्रूसीफॉर्म कोर। क्या कहते हैं? Cruciform core. और देखो प्रैक्टिकली कुछ ऐसा दिखता है जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ भी है कि क्रूसीफॉर्म कोर कैसा दिखता है, कुछ इस टाइप का दिख रहा है ये। देखो अब यहाँ अलग-अलग लैमिनेशन, अलग-अलग थिकनेस की, सॉरी अलग-अलग लेंथ की लैमिनेशन चाहिए ना। देखो दो लेंथ की लैमिनेशन की जरूरत पड़ेगी, हिसाब लगाओ, है ना, दो अलग-अलग लेंथ की लैमिनेशन लगेगी इसके अंदर, और इसीलिए टू स्टेप्ड कोर को कहते हैं क्रूसीफॉर्म कोर, क्योंकि ये क्रूसीफॉर्म साइन जैसा बनता है, क्रूसीफॉर्म साइन जैसा बनता है। तो it is better than a rectangular core, it is more closer to a circle. Circle के जितना करीब होगा उतना कम मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी, उतना कम मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पे आप कह सकते हो less core and copper material required. ठीक है भाई, तो ये होता है हमारा क्रूसीफॉर्म कोर के अंदर। अब इसके आगे हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मर की वाइंडिंग की। देखो मैंने आपको अभी प्रैक्टिकल डायग्राम पहले भी दिखा दिया था, फिर से हम लोग वाइंडिंग पे आ रहे हैं। तो पहली वाइंडिंग बात आ रही है concentric winding. Concentric winding, concentric winding कहां यूज होती है? कोर टाइप ट्रांसफॉर्मर के अंदर। कैसी दिखती है कि पहले हमारी एलवी कॉइल आती है और उसके बाहर आती है आपकी एचवी कॉइल। पहले एलवी और उसके बाहर एचवी कॉइल आती है। ठीक है, अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर इंसुलेशन कम लगती है और एचवी वाली बाहर होने के कारण आप उस पे टैप्स भी प्रोवाइड कर सकते हो। हम एलवी को अंदर क्यों रखते हैं? क्वेश्चन ये पूछा जाता है why LV winding is inside, तो आप बोलोगे to reduce the insulation requirement LV winding is kept inside. To reduce the insulation requirement LV winding is kept inside, क्योंकि इंसुलेशन हमेशा डिपेंड करता है वोल्टेज पे। तो लो वोल्टेज का वोल्टेज कम है, लो वोल्टेज का अगर वोल्टेज कम है तो इंसुलेशन भी कम लगेगा, इसीलिए एलवी को अंदर और एचवी को बाहर, एलवी को अंदर एचवी को बाहर, और एचवी को बाहर रखने से उस पे दे सकते हो टैप्स। एचवी को बाहर रखने का फायदा, उस पे आप दे सकते हो टैप्स। ठीक है, और इसमें आधे आधे टर्न्स लेफ्ट वाली लिम्ब पे और आधे टर्न्स राइट वाली लिम्ब पे वाउंड किए जाते हैं। दूसरी आती है सैंडविच वाइंडिंग। सैंडविच में क्या करते हैं, एचवी वाइंडिंग को एलवी के बीच में सैंडविच कर देते हैं, जैसा मैंने अभी आपको पीछे दिखाया भी था। इसमें winding is in the form of pancake. Pancake जैसे पराठे जैसा होता है, पराठे की तरह एक के नीचे एक पराठा लगाते जाओ, ठीक है, जैसा आप लोग अपनी थाली में लेके बैठते हो ना खाने के लिए पराठों की गड्डी, वैसे ही उसी टाइप से यहाँ वाइंडिंग्स हैं। और ये यूज कहाँ होती है, शेल टाइप के अंदर। यूज कहाँ होती है, शेल टाइप के अंदर। और इसका लीकेज कोर टाइप से कम होता है या इसका लीकेज कॉन्सेंट्रिक से कम होता है, इसका लीकेज कॉन्सेंट्रिक से कम होता है, ये बात सब लोग याद रखेंगे। Sandwich winding has an advantage that it has less leakage than concentric winding, ठीक है। अब इसके बाद क्या आता है, इंसुलेशन। ट्रांसफॉर्मर के अंदर जो ऑयल है that works as an insulator as well as it works as a coolant. वो कूलेंट और इंसुलेशन दोनों का काम करता है। That is the purpose of the transformer oil. तीसरा पर्पस प्रोटेक्शन में आता है in terms of buckles relay, but वो पावर सिस्टम की बात है, वहां तक अभी मशीन में जाने की जरूरत नहीं है, नहीं है। बुशिंग, बुशिंग क्या होता है, देखो ट्रांसफॉर्मर से जब टर्मिनल निकाले जाते हैं मेरे भाई, वो ट्रांसफॉर्मर की बॉडी को अगर टच कर गए तो जो ट्रांसफॉर्मर के टर्मिनल का करंट है वो उसकी बॉडी में दौड़ेगा, बॉडी में दौड़ेगा तो आसपास, आसपास जो लोग हैं, जो आसपास लोग हैं उन्हें रिस्क हो जाएगा। They can get a shock, they can get a shock. इसीलिए ट्रांसफॉर्मर की बॉडी को उसके टर्मिनल से इंसुलेट करना बहुत जरूरी है। बॉडी कभी भी टर्मिनल के टच में ना आए, और बॉडी और टर्मिनल के बीच की जो इंसुलेशन होती है that is called as bushing, that is called as bushing, ठीक है। तो आप कभी भी देखना ट्रांसफॉर्मर के टॉप पे डिस्क टाइप स्ट्रक्चर लगे होते हैं, डिस्क के ऊपर डिस्क के ऊपर डिस्क लगी होती है और वहां से टर्मिनल खींचा जाता है। तो जो डिस्क के ऊपर डिस्क लगी हुई है that is basically called as your bushing. तो याद रखना काम क्या है, to separate the conducting and the non conducting part, conducting and the non conducting part. Last part आता है कंस्ट्रक्शन का, कंजर्वेटर एंड ब्रीथर। तो ये देखो कंजर्वेटर टैंक जो होता है वो ट्रांसफॉर्मर के, वो ट्रांसफॉर्मर के टैंक से ऊपर रखा जाता है, वो ट्रांसफॉर्मर के टैंक से ऊपर रखा जाता है कंजर्वेटर। कंजर्वेटर क्यों रखा जाता है ऊपर? क्योंकि इसका काम है ऑयल को रिजर्व में रखना। इसका क्या काम है? ऑयल को रिजर्व में रखना। तो ट्रांसफॉर्मर के टैंक में जब ऑयल का लेवल नीचे जाएगा तो ये उसे ऑयल सप्लाई करेगा, और जब ऑयल का लेवल ऊपर आएगा तो ये ट्रांसफॉर्मर के टैंक से ऑयल ले लेगा। तो conservator, conservator is partially filled. Conservator is partially filled. ठीक है, it supplies oil to transformer tank when oil level falls, when oil level falls, takes oil, takes oil from transformer tank, from transformer tank when oil level rises. तो ये काम होता है कंजर्वेटर का। अब देखो कंजर्वेटर से जुड़ा होता है हमारा ब्रीदर, ब्रीदर। अब क्या होता है कंजर्वेटर के अंदर, कंजर्वेटर के अंदर जब ऑयल का लेवल बढ़ता है तो इस ऑयल के ऊपर की जो एयर है वो कम होती है, तो वो जो एयर है वो ब्रीदर के थ्रू बाहर चली जाती है, वो ब्रीदर के थ्रू बाहर चली जाती है। और जब ट्रांसफार्मर के कंजर्वेटर में ऑयल का लेवल गिरता है तब एयर अंदर आती है। वो एयर किसके थ्रू अंदर आती है? ब्रीदर के। तो ट्रांसफार्मर का एयर बाहर छोड़ना और एयर अंदर लेना, उसे हम कहते हैं ब्रीदिंग ऑफ ट्रांसफार्मर, यानी उसे क्या माना जाता है? ट्रांसफार्मर का सांस लेना। लेकिन ये जो हवा अंदर आ रही है, जो एयर अंदर आ रही है, इसके अंदर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, इसीलिए ब्रीदर में रखा जाता है सिलिका जेल। इसीलिए ब्रीदर में रखा जाता है मेरे भाई सिलिका जेल। और ये सिलिका जेल का काम क्या होता है? ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है अंदर आने वाली एयर में से। तो जो एयर अंदर आएगी उसमें से मॉइस्चर निकाल देगा और ड्राई एयर को अंदर भेजेगा, क्योंकि अगर मॉइस्ट एयर अंदर गई तो एयर में मॉइस्चर होने से ऑयल की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। ऑयल की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मेरे भाई कम हो गई तो ये बहुत बड़ा हमारे लिए ड्रॉबैक हो जाएगा, ये बहुत बड़ा हमारे लिए ड्रॉबैक हो जाएगा। Is that clear? तो ये होती है ट्रांसफार्मर की कंस्ट्रक्शन से जुड़ी सारी बातें, जितना कि आपको gate और ESE के लिए मालूम होना चाहिए। Is that clear? Now अब आगे चलते हैं, अब बात करते हैं ट्रांसफार्मर के न्यूमेरिकल वाले पोर्शंस की, और आगे जाते हुए मैं आपको न्यूमेरिकल भी दिखाता चलूंगा रेलिवेंट सेक्शंस के। तो सबसे पहले बात करें आइडियल ट्रांसफार्मर की। आइडियल ट्रांसफार्मर, अब आइडियल ट्रांसफार्मर के अंदर क्या-क्या एजम्पशंस होते हैं? इसके अंदर एजम्पशन होता है it has infinite परमिएबिलिटी। और ये जो है ना आपके लिए जो मैं marathon session ले रहा हूं मेरे भाई, ये मान के चलो इसको प्रिपेयर करने में चार घंटा लगा है, तब मैं आपको इतना विजुअली अपीलिंग लेक्चर दे पा रहा हूं, जहां पे कि आपको सब चीजें देखने मिल रही हैं कि how does each thing looks like. और ये सब करने के लिए प्रिपरेशन, एफर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, एफर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। तो काफी ज्यादा एफर्ट डाला गया आज पूरे दिन में, तब आपके लिए इतना रियलिस्टिक लेक्चर लिया जा रहा है। It has infinite permeability. Infinite permeability का मतलब है रिलक्टेंस इज जीरो, क्योंकि रिलक्टेंस क्या होता ही है, L by mu naught mu R A. अगर रिलक्टेंस जीरो हो गई, अगर रिलक्टेंस जीरो हो गई मेरे भाई, तो उसमें क्या होगा, सारा का सारा फ्लक्स, सारा का सारा फ्लक्स जीरो रिलक्टेंस से जाएगा, क्योंकि हर फ्लक्स चाहता है कम से कम रिलक्टेंस उसे ऑफर हो। अगर किसी रास्ते पे जीरो ऑफर हो गई तो सारा फ्लक्स किससे जाएगा, जीरो रिलक्टेंस से। तो हम क्या कहेंगे, entire flux, entire flux passes through, entire flux passes through core of transformer, यानी कि एयर से जाने वाला लीकेज फ्लक्स, एयर से जाने वाला लीकेज फ्लक्स जीरो है, लीकेज फ्लक्स हमारा जीरो है। अगली चीज, अगला होता है कि वाइंडिंग रेजिस्टेंस, जो कॉपर की वाइंडिंग है, कॉपर का मटेरियल भी आइडियल है, वाइंडिंग रेजिस्टेंस हो जाए जीरो, वाइंडिंग रेजिस्टेंस हो जाए जीरो। इसके अलावा तीसरा क्या होता है, कोर लॉस इज जीरो। ना तो ट्रांसफॉर्मर के कोर में हिस्टेरेसिस आएगा, ना तो एडी करंट आएगा, ना तो हिस्टेरेसिस आएगा, ना तो एडी करंट आएगा, तो कोर लॉस हो जाएगा जीरो, कोर लॉस हो जाएगा जीरो। और तीसरा, मैग्नेटाइजेशन कर्व इज लीनियर, यानी उसमें कोई सैचुरेशन नहीं है। वरना देखो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में हमेशा सैचुरेशन और हिस्टेरेसिस मैग्नेटाइजेशन कर्व के अंदर देखने मिलता है। तो यहां पे हम कह रहे हैं लीनियर है, यानी इसका ग्राफ पैरामैग्नेटिक जैसा बन रहा है, ना तो उसमें सैचुरेशन है और ना ही उसके अंदर हिस्टेरेसिस है। ये सारी एजम्पशन लेके चला जाता है when we talk about an ideal transformer. अब बात आती है आइडियल ट्रांसफॉर्मर में आपको क्या-क्या चीजें मालूम होनी चाहिए, क्या-क्या चीजें मेरे भाई आपको मालूम होनी चाहिए। First point, dotted terminal, dot terminal in both winding in both winding have same polarity, have same polarity. Dot लगाया कैसे जाता है ये मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, इस चीज के लिए बिल्कुल बेचैन मत होना। डॉट की प्लेसमेंट कैसे होती है ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अगला, current enters dot on one side and leaves dot on other side. अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है मेरे भाई लेंज लॉ की वजह से। लेंज लॉ क्या कहता है? लेंज लॉ कहता है effect opposes the cause, effect opposes the cause. तो सेकेंडरी करंट से जो फ्लक्स बनेगा it has to oppose the flux due to primary current. Secondary flux has to oppose the primary flux, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं? Secondary flux opposes primary flux, ठीक है। ये रीजन होता है। तीसरा, तीसरा आपको पता होना चाहिए इंपिडेंस कैसे रेफर करते हैं। इंपिडेंस कैसे रेफर करते हैं? जब प्राइमरी पे इंपिडेंस लेके आते हैं तो secondary into N primary by N secondary का स्क्वायर। तो <coughs> मैं इसको याद करने के लिए कैसे बोलता हूं कि अगर सेकेंडरी से प्राइमरी आना है तो फाइनल पोजीशन है प्राइमरी, इनिशियल पोजीशन है सेकेंडरी, तो फाइनल बाय इनिशियल का स्क्वायर, फाइनल बाय इनिशियल का square, that is how you refer the impedance. Impedance refer करने का यही तरीका है। ऐसे ही देखो, अगर उल्टा जाना है, सेकेंडरी पे जाओगे तो एन एस बाय एन पी का स्क्वायर, एन एस बाय एन पी का स्क्वायर। इसके अलावा आइडियल ट्रांसफॉर्मर के अंदर आपको पता होना चाहिए एमएमएफ बैलेंसिंग। एमएमएफ बैलेंसिंग मेरे बंधु मालूम होनी चाहिए, which is N one I one equal to N two I two. ये आपकी एमएमएफ बैलेंसिंग हो गई, ये आपकी एमएमएफ बैलेंसिंग हो गई। यहाँ पे करंट एज अ फेजर आएगा, करंट एज अ फेजर आएगा। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए पावर कंजर्वेशन। एक आइडियल ट्रांसफॉर्मर के अंदर मेरे भाई दोनों तरफ रियल और रिएक्टिव पावर सेम रहती है, रियल और रिएक्टिव पावर सेम रहती है। इसका मतलब है आप ऐसे लिख सकते हो V1 I1 conjugate V2 I2 conjugate, I1 by I2 is actually equal to V2 by V1, N2 by N1। तो ये सारी बातें, ये सारी बातें मेरे भाई आपको पता होनी चाहिए एक आइडियल ट्रांसफॉर्मर के बारे में, एक आइडियल ट्रांसफॉर्मर के बारे में। ये बातें क्लियर है? ठीक है, ये बातें क्लियर है। अब चलिए, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आइडियल ट्रांसफॉर्मर पे न्यूमेरिकल। तो देखो मेरे भाई, सबसे पहला क्वेश्चन ट्राई करो, सबसे पहला क्वेश्चन ट्राई करो। आपको मैं इस क्वेश्चन के लिए 90 सेकंड दे रहा हूं, सभी लोग जल्दी से बना दे। 90 सेकंड्स यू हैव। और ये मैंने भी अपना कैलकुलेटर रेडी कर लिया है क्योंकि आज न्यूमेरिकल्स के लिए हमें कैलकुलेटर की जरूरत पड़ने वाली है। तो मेरे भाई मेरे पास भी एक कैलकुलेटर रहेगा जो मैंने अपनी पॉकेट में रख लिया है, और टाइम एंड टाइम अगेन इसको निकाल करके हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे। ठीक है भाई, चलिए। अब शुभम मेरे भाई, अगर तुम्हें कॉन्जुगेट नहीं पता तो इसमें तो मैं हेल्प नहीं कर सकता, कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने की जरूरत है। Come on guys, find the answer, find the answer, come on everybody. देखें क्या बोला है क्वेश्चन के अंदर। A three winding matching transformer with turns ratio four is to one is to two has two resistive load 30 ohm and 15 ohm in second and the third winding. What is the power drawn by the supply at unity power factor? अब देखो मेरे भाई, इस तरीके के क्वेश्चंस को करने का आइडियल ट्रांसफॉर्मर, चाहे सिंगल फेज आ जाए gate में चाहे थ्री फेज, करने का इजीएस्ट तरीका होता है पावर कंजर्वेशन। इजीएस्ट तरीका होता है मेरे भाई पावर कंजर्वेशन।
अब उसके लिए सबसे पहले, उसके लिए सबसे पहले सेकेंडरी वोल्टेज निकालो। V2 by V1 is N2 by N1 is actually 1 by 4। ठीक है, अब V1 दे रखा है 16, V1 दे रखा है 16, तो V2 आ गया 4 volt. Similarly V3 by V1 N3 by N1 2 by 4, तो V3 आ गया 8 वोल्ट। ये V3 आ गया 8, यानी यहां मेरे भाई बन गया 4 वोल्ट और यहां बन गया आपके लिए 8 वोल्ट, 8 वोल्ट। अब इसने पूछा ये सप्लाई से कितनी पावर आएगी, सप्लाई से कितनी पावर आएगी, तो सप्लाई से जो पावर आएगी that will be equal to power consumed by the load. मैं कह रहा हूं supply power, supply power is actually equal to load power, is actually equal to load power. तो सप्लाई से कितनी पावर आएगी, देखो यहां 4 वोल्ट है, दूसरे में 8 वोल्ट है, तो कितना बन जाएगा 30 अगर एलसीएम ले लें 64, 128, 144, 4.8, ये बन गया 4.8 वॉट, 4.8 वॉट। ठीक है, तो पावर कंजर्वेशन, पावर कंजर्वेशन लगाने से मेरे भाई ये वैल्यू आ गई 4.8 वॉट। Is that clear? तो answer would be A, answer would be A. Manish मेरे भाई, अगर आप हमारा चैनल फॉलो करते हो तो आपको ये मालूम होना चाहिए, डेली रात को 10 से 11 बजे एमसीक्यू, एनएटी, एमएसक्यू तीनों तरह के क्वेश्चन डेली 1 घंटा मंडे से सैटरडे लगवाए जा रहे हैं इस चैनल के ऊपर। इस चैनल के ऊपर मंडे से सैटरडे डेली एमसीक्यू, एमएसक्यू, एनएटी तीनों तरह के क्वेश्चन लगवाए जा रहे हैं। मंडे को लेते हैं Shankar sir network, Tuesday Kamesh sir analogue, Wednesday Vishal sir, Thursday मैं ले रहा हूं machine, Friday Prameet sir measurement, Saturday Sharma sir aptitude. तो 6 के 6 दिन आपको अलग-अलग सब्जेक्टों के सवाल लगवाए जा रहे हैं। अगला ट्राई करो, अगला ट्राई करो। Again you have 90 second, again you have 90 second. हाँ मेरे भाई, पावर सिस्टम मंडे से 5:30 बजे शाम को स्टार्ट हो जाएगा। शुभम, जब यूट्यूब फेस्टिवल होगा तो कोई भी रेगुलर क्लास नहीं होगी।
बिल्कुल शिवम, इंपिडेंस रेफर करके भी कर सकते हो, बस ये ध्यान रखना इंपिडेंस सेकेंडरी टर्शरी में वाइंडिंग के पैरेलल है, तो जब वो प्राइमरी जाएगी तो भी वो वाइंडिंग के पैरेलल ही लगेगी। Come on everybody, this question एक अच्छा क्वेश्चन है आइडियल ट्रांसफॉर्मर का, सारे लोगों को बनाना है। कम ऑन, सभी लोग बनाओ जल्दी से। क्वेश्चन कह रहा है in the figure shown there are two single phase transformer T1 and T2 of turns ratio four is to one and two is to one respectively, connected with their primary in series across a 120 volt 50 hertz source. Determine the current drawn from the source. Determine the current drawn from the source. ठीक है, स्टार्ट करें। देखो प्राइमरी सीरीज में है और सेकेंडरी पैरेलल में है। अब अगर मेरे भाई मैं यहां पे ये मान लूं कि ये सेकेंडरी का वोल्टेज है, तो देखो ये वाला टर्मिनल दोनों का साथ में जुड़ा है, ये नीचे वाला भी साथ में जुड़ा है, तो इधर भी वोल्टेज ऐसी आ गई plus minus V. Just because दोनों वाइंडिंग पैरेलल में है, तो अगर इसके अक्रॉस we है तो इधर भी आ गई वी, तो इधर कितनी वोल्टेज आ गई मेरे भाई, इधर वोल्टेज आ गई आपकी फोर we. Transform कर लिया, डॉट इधर पॉजिटिव तो इधर भी पॉजिटिव, टू we. Polarity का ध्यान रखना, दोनों तरफ डॉट की पोलैरिटी सेम होगी। तो मैंने देखो क्या किया, मैंने लोड का वोल्टेज V माना, ये दोनों वाइंडिंग पैरेलल में थी, दोनों का V हुआ, फिर दोनों को प्राइमरी में रेफर कर लिया। अब मैं कहता हूं मेरे भाई केवीएल लगा लो अगर प्राइमरी साइड, तो आप कह सकते हो four V plus two V is one twenty, जिसका मतलब V आ गया आपका ट्वेंटी। V क्या आ गया आपका ट्वेंटी। अब अगर मेरे भाई V twenty आ गया तो लोड में पावर कितनी चली गई, ट्वेंटी स्क्वायर बाय टेन, यानी फोर्टी वॉट चली गई। और इतनी ही पावर, पावर कंजर्वेशन से अगर सोचा जाए, पावर कंजर्वेशन से अगर सोचा जाए तो जितनी पावर लोड में जा रही है उतनी ही पावर सोर्स से आ रही होगी, यानी 120 इंटू आई। सोर्स से अगर I current आया है तो 120 into I equal to 40, तो आई आ गया सिंपल one by three ampere, one by three ampere. ठीक है, आई आ गया वन बाय थ्री एम्पियर। अरे भाई कोई दीपक का जवाब दे दो, ये स्पैम मत किया करो, कमेंट तुरंत भगा दूंगा सेशन में से। एक बार पूछ लिया बहुत है, दस बार बता चुका हूं, मंडे से पावर सिस्टम स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ये बात क्लियर हुई? मैंने क्या किया, मैंने ये माना लोड के अक्रॉस वोल्टेज है V, लोड के अक्रॉस वोल्टेज है V, तो ये जो टर्मिनल था प्लस वाला ये इधर जुड़ा हुआ है, ऐसे ये ऊपर वाला टर्मिनल इधर आके जुड़ा हुआ है। तो अगर ये वोल्टेज V है तो ये वोल्टेज भी V हो गई, because both are in parallel, both are in parallel. तो जब प्राइमरी पे रेफर किया तो ये बनी 4V, जब इधर प्राइमरी पे रेफर किया ये बनी 2V। तो अब मैंने 4V और 2V को मिला के लिख दिया 120 केवीएल से, तो V मेरे पास आ गया 20 वोल्ट। इससे मैंने निकाला लोड का पावर और फिर मैंने बोला पावर कंजर्वेशन से load power equal to source power, load power equal to source power. अगला सिमिलर टाइप का क्वेश्चन, लेकिन इस बार प्राइमरी पैरेलल है secondary series, primary parallel secondary series. बिल्कुल शुभम, लोड रेजिस्टिव है, इसीलिए जो प्राइमरी पे एपरेंट पावर है वही किसके बराबर होगी, रियल पावर के, रियल पावर के, क्योंकि लोड रेजिस्टिव है। अगर लोड मान लो कॉम्प्लेक्स होता, लोड अगर मान लो कॉम्प्लेक्स होता मेरे भाई, तो फिर आपको क्या करना पड़ता, प्राइमरी का वीआई कॉन्जुगेट आपको P प्लस जे क्यू के बराबर करना पड़ता। अब मेरे भाई अगर सीरीज पैरेलल आइडेंटिफाई करना है तो ये देखा करो कितने टर्मिनल कॉमन है, कितने टर्मिनल कॉमन है। अब यहां पे देखो ये दोनों टर्मिनल कॉमन है और ये वाले टर्मिनल भी कनेक्टेड है। जब ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों टर्मिनल आपस में कनेक्ट हो जाए तो इट इज पैरेलल, लेकिन यहां देखो यहां बस एक ही टर्मिनल कनेक्टेड है तो it is series, it is series. Omkar मेरे भाई दो बार रिपीट कर चुका हूं, तीसरी बार नहीं करूंगा, आप लेक्चर पीछे करके देख लीजिए। देखें भाई इसका सोल्यूशन क्या बोला है, in the figure two single phase transformer are connected, find the current taken from the source. अब देखो जब प्राइमरी वाइंडिंग मेरे बंधु पैरेलल में है तो ये देखो ये प्लस टर्मिनल यहां आके जुड़ा और ये माइनस टर्मिनल यहां आके जुड़ा, तो ये हो गया 220 वोल्ट। फिर ऐसे ये प्लस वाला यहां आके जुड़ा और माइनस वाला यहां आके जुड़ा, ये भी हो गया 220। अब यहां डॉट पॉजिटिव है, इधर इसने डॉट नहीं दिखाया ना, चलो इधर मैं डॉट दे देता हूं, ये डॉट है, तो ये वोल्टेज कितनी आ गई भाई, 55। यहां डॉट नेगेटिव बनेगी क्योंकि इधर डॉट है नेगेटिव, इधर डॉट अगर नेगेटिव है तो वहां पे भी डॉट नेगेटिव बनेगी। और ये कितनी आ गई, 110। अब केवीएल से ये देखो लोड के अक्रॉस कितनी वोल्टेज है, केवीएल से ये देखना लोड के अक्रॉस वोल्टेज, लोड वोल्टेज कितनी है, लोड वोल्टेज है मेरे भाई आपकी 55 माइनस 110, ठीक है। तो लोड में पावर कितनी है, इतनी है। अब आप कहोगे मेरे भाई कि source power must be equal to load power. Source से कितनी पावर आएगी, तो ये बना 11/16, यही बन रहा है ना, 55 4, हाँ तो 11/16 बनेगा। <coughs> अगर ऐसा डॉट लेते हैं, ठीक है, अगर ऐसा डॉट लेते हैं मेरे भाई, हमने डॉट को अपनी मर्जी से पॉजिटिव नेगेटिव नहीं माना है। ये देखो सोर्स का नेगेटिव टर्मिनल जुड़ा है डॉट से, इसीलिए डॉट नेगेटिव है, इसीलिए डॉट नेगेटिव है। और मेरे बंधु देखो, जिन लोगों का ट्रांसफॉर्मर बिल्कुल गायब है वो पूरा मशीन के लेक्चर देख लें, पूरी मशीन की प्लेलिस्ट, पूरी मशीन की प्लेलिस्ट अवेलेबल है इस यूट्यूब चैनल पे, तो आप पूरा देख सकते हो, ठीक है। अब इसके अंदर एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती थी कि इसका भी डॉट नीचे होता। अब देखो यहां से तो कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा ना। अब मैं क्या करता हूं, मैं बोलता हूं अगर इसका डॉट भी नीचे होता तो यहां डॉट नेगेटिव, यहां नेगेटिव, ये आ जाता 110 वोल्ट, ठीक है। तो यहां पे आ जाता 55 प्लस 110 और ये हो जाता आपका, फिर कितना आता, ये आता 165। तो <coughs> 165, ये 11 से 20 पे गया, ठीक है, तो ये कितना हो गया, ये हो गया 495 बाय 80, 495 बाय 80। अब ये कितना आ जाएगा, 495 बाय 80, 86, 480, 6.18 एम्पियर। तब ये आएगा डी, ठीक है, तब ये आएगा डी, 6.18 एम्पियर, 6.18 एम्पियर। Is that clear? चलिए, तो ये तो बात हो गई हमारी आइडियल ट्रांसफॉर्मर की। आइडियल ट्रांसफॉर्मर के अंदर हमने ये देखा कि पावर कंजर्वेशन लगा देने से मेजॉरिटी ऑफ आंसर करेक्ट आ जाते हैं। अब आगे बात करते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ की। अब देखो ट्रांसफॉर्मर के अंदर कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है। ट्रांसफॉर्मर के अंदर ईएमएफ इंड्यूस होता है ये। अब यहां पे क्या-क्या टर्म क्या रिप्रेजेंट करती है, बीएम होता है मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी, एएन होता है बेटा आपका नेट क्रॉस सेक्शन एरिया। अब ये नेट क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है, ये होता है जिसमें एरिया सिर्फ लैमिनेशन का काउंट किया जाए, सिर्फ लैमिनेशन का, यानी इसमें एरिया इंसुलेशन वाली लेयर का काउंट नहीं होगा। और ये जो नेट क्रॉस सेक्शन एरिया होता है ये gross cross section area multiplied by stacking factor होता है। This is multiplied by stacking factor, ठीक है। तो स्टैकिंग फैक्टर अक्सर 0.9 होता है, अक्सर 0.9 होता है, बट जब तक दिया ना जाए अपनी मर्जी से मत मानना, अपनी मर्जी से मत मानना, ठीक है। अब ये ईएमएफ की इक्वेशन हो गई, एन हो गया नंबर ऑफ टर्न्स। तो हम कहते हैं ये जो ईएमएफ की आरएमएस वैल्यू है, ये आरएमएस वैल्यू है एक्चुअल में। अगर प्राइमरी साइड देखें तो ये हो जाता है, और अगर सेकेंडरी साइड देखते यही ईएमएफ ठीक है, अब मेरे भाई यहां से बनेगा E1 by E2 equal to N1 by N2. E1 by E2 is actually equal to N1 by N2, N1 by N2. अब यहां पे और क्या-क्या बातें ऐसी हैं जो कि हमें पता होनी चाहिए। हमें एक बात ये पता होनी चाहिए, ये जो BM है that is actually equal to E by, तो हम ये कह देते हैं it is proportional to E by F, E by F. अब देखो बहुत सारे बच्चे ये याद किए रखते हैं कि BM is proportional to V by F। तो मेरे भाई मैं आपको यहां पे ये बता दूं, ये V by F के नहीं बल्कि E by F के प्रोपोर्शनल होता है। V जो होती है that is the terminal voltage, E जो होता है that is the induced EMF। Terminal voltage और इंड्यूस्ड ईएमएफ के बीच का जो डिफरेंस होता है that is, that is because of the voltage drop in resistance and reactance. Terminal voltage और ईएमएफ बराबर नहीं होते, टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ बराबर नहीं होते, उनके बीच में आता है ड्रॉप, उनके बीच में क्या आता है ड्रॉप। इसीलिए याद रखना E by F ना कि V by F, E by F ना कि V by F। अब ये आ गया BM। अब BM आने के बाद मेरे भाई और हमें क्या चीजें पता होनी चाहिए कि higher BM implies lower area, ठीक है। इसीलिए हम CRGO steel का यूज करते हैं जहां पे कि, जहां पे कि BM is up to 1.6 tesla. CRGO के अंदर BM को 1.6 टेस्ला तक ले जा सकते हो, इसीलिए CRGO steel को प्रेफर किया जाता है क्योंकि ट्रांसफॉर्मर का साइज कम हो जाता है। ट्रांसफॉर्मर में जितनी हाई फ्लक्स डेंसिटी लेके चलें उतने कम साइज के ट्रांसफॉर्मर की जरूरत पड़ती है। ये क्लियर हुआ। अब इसके बाद अगेन अगर हम एरिया की बात करें तो ये कह सकते हैं area is inversely proportional to frequency. तो ये भी कह सकते हो high frequency transformer are smaller in size, are smaller in size. ठीक है, जो ट्रांसफॉर्मर ज्यादा फ्रीक्वेंसी पे चलते हैं, यानी जैसे कम्युनिकेशन में जहाँ मेगाहर्ट्ज किलोहर्ट्ज का यूज होता है, उनका साइज उतना ही कम होता है। इसके अलावा वोल्टेज पर टर्न ये आती है, और ये दोनों वाइंडिंग के लिए सेम आती है, ये दोनों वाइंडिंग के लिए सेम आती है, प्राइमरी और secondary, that is the voltage per turn, voltage per turn. <clears throat> इसके अलावा voltage rating is directly proportional to frequency. जो करंट रेटिंग है that is independent of frequency, और जो केवीए रेटिंग है मेरे भाई that is directly proportional to frequency. ठीक है भाई, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, क्योंकि करंट रेटिंग में तो एफ आएगा नहीं, वोल्टेज रेटिंग में एफ आएगा, केवीए रेटिंग में भी एफ आएगा, केवीए रेटिंग में भी एफ आएगा। Guys please don't pollute the comment section. Comment section में आप लोग बिल्कुल भी लड़ाई ना करें, फालतू बात ना करें। जितने भी मेरे दोस्त हैं, जितने भी मेरे दोस्त हैं, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं, ध्यान दें, ये लेक्चर आपको बहुत फायदा करने वाला है। पूरे ध्यान से सारी चीजें समझें, ठीक है। KVA rating is proportional to frequency. तो ये चीजें हमें बेसिक बेसिक चीजें पता होनी चाहिए जब हम बात कर रहे हैं ईएमएफ के एक्सप्रेशन की। और सबसे बड़ी बात मेरे भाई ये याद रखना कि V by F नहीं होता, बल्कि क्या होता है, E by F होता है। V और E में डिफरेंस आता है, V और E में डिफरेंस आता है। ये क्लियर हुआ हमें केवीए रेटिंग के बारे में। हाई फ्रीक्वेंसी पे साइज कम होता है, हाई फ्लक्स डेंसिटी लेने से साइज कम होता है, ये भी बातें हमें क्लियर हैं, ये भी बातें हमें क्लियर हैं। अब देखो, अब एक बहुत बढ़िया कंसेप्ट सीखते हैं कि ईएमएफ की पोलैरिटी कैसे निकालते हैं, ईएमएफ की पोलैरिटी कैसे निकालते हैं। ठीक है मेरे भाई, देखो <coughs> एक ट्रांसफॉर्मर ले रहा हूं। देखो यार, मैं अपने स्टूडेंट से बस इतना कहना चाहूंगा कि लेक्चर पे ध्यान दो, क्योंकि जब मेरा गला खराब होते हुए मैं आपकी क्लास तीन घंटे ले रहा हूं तो मेरा एफर्ट वेस्ट मत करो, ठीक है। ये प्राइमरी वाइंडिंग मैंने ले ली, प्राइमरी वाइंडिंग मैंने ले ली, ये सेकेंडरी ले ली, ठीक है। अब देखो क्या होता है, अब देखो क्या होता है कि हमें यह पता होना चाहिए कि फ्लक्स कैसे है ट्रांसफॉर्मर के अंदर, फ्लक्स कैसे है ट्रांसफॉर्मर के अंदर। अब मान लो मैं आपको फ्लक्स दे दूं मेरे भाई, कौन से कलर से बनाया जाए, किससे बनाए, चलो लाइट ब्लू से बना लेते हैं। मान लो ये मैंने आपको फ्लक्स दे दिया, ठीक बात है। वैसे मजा आ रहा है डिजिटल बोर्ड पे पढ़ने में। मैंने आपको देखो व्हाइट बोर्ड पे तो पढ़ाया हुआ है पूरा मशीन, मैं आपको पहली बार डिजिटल बोर्ड पे मशीन पढ़ा रहा हूं। तो ये बताओ फील आ रहा है बराबर व्हाइट बोर्ड वाला, व्हाइट बोर्ड वाला फील आ रहा है एकदम डिजिटल बोर्ड पे भी, ठीक है। अब देखो ये हमें फ्लक्स दे रखा है, ये हमें फ्लक्स दे रखा है ट्रांसफॉर्मर के अंदर। अब हम क्या करते हैं, ईएमएफ की पोलैरिटी कैसे निकालते हैं। ईएमएफ की पोलैरिटी मैं आपको स्टेप्स लिखवा देता हूं क्या क्या करना होता है। Step one, step one, assume induced flux opposite to applied flux, ठीक है। Assume induced flux, assume induced flux opposite to applied flux, ठीक है मेरे भाई, ठीक है भाई। आकाश समझ आ रहा है ये कि किस तरीके से इंड्यूस्ड फ्लक्स मानना है अप्लाइड से अपोजिट। अब देखो ये अप्लाइड वाला ऊपर जा रहा है तो हम इंड्यूस्ड कैसे मानेंगे, इंड्यूस्ड मानेंगे नीचे, इंड्यूस्ड मानेंगे नीचे, ठीक है। इंड्यूस्ड मानोगे नीचे। अब इंड्यूस्ड कैसे लेना है, नीचे की तरफ। चलो मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूं फ्लक्स, मैं आप सभी लोगों को ड्रॉ करके दिखा देता हूं मेरे भाई।
ये मैंने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ये मैंने ड्रॉ कर दिया। <coughs> अब ऐसे ही देखो ये वाला फ्लक्स नीचे है, तो इसका अपोजिट कैसे मानोगे? इसका अपोजिट मानोगे ऊपर, इसका अपोजिट मानोगे ऊपर, है ना। तो ये जो दोनों मैंने ब्लैक से दिखाए हैं ना मेरे भाई, ये जो दोनों मैंने ब्लैक से दिखाए हैं, ये इंड्यूस्ड फ्लक्स मानना है। और मैंने अपोजिट क्यों माना है? Effect opposes the cause, effect opposes the cause Lenz law के अंदर, लेंज लॉ के अंदर इफेक्ट अपोजेस द कॉज, जिस कारण से, जिस कारण से induced flux is opposite to the applied flux, induced flux is opposite to the applied flux. मेरे भाई देखो, कोई भी कमेंट में आके स्पैम करे, कुछ भी लिखे, आप लोग डिस्ट्रैक्ट तब होगे जब आप लोग डिस्ट्रैक्ट होना चाहोगे। अगर मेरे भाई आपका पूरा ध्यान मेरी तरफ है तो कुछ फर्क नहीं पड़ता कमेंट में क्या लिखा जा रहा है। तो मेरे को ये देखना है कि मेरे स्टूडेंट्स का अटेंशन कितना है, ठीक है। आप लोगों का अटेंशन मेरी तरफ है, चलें आगे। अब अगला स्टेप, अगला स्टेप मेरे भाई, अगला स्टेप क्या होगा? अगला स्टेप होगा find current in winding, find current in winding based on, और अभी देखो इस पे क्वेश्चन भी करवा रहा हूं आपको, based on induced flux. Current निकालो, करंट निकाला जाए, करंट निकाला जाए। फ्लक्स अगर नीचे है तो करंट आएगा लेफ्ट में। देखो अंगूठे से अगर फ्लक्स दिख रहा है तो ये जो उंगलियां हैं ये करंट बताएंगी, ये उंगलियां करंट बताएंगी, तो करंट जा रहा है लेफ्ट में, करंट जा रहा है लेफ्ट में, ऐसे ये आ गया ना। अब ऐसे ही देखो मेरे बंधु, ये जो है ये फ्लक्स ऊपर है, ये फ्लक्स ऊपर है, तो इससे करंट कैसे जाएगा? इससे करंट जाएगा राइट में, इससे करंट जाएगा राइट में, ऐसे आ गया। ये स्टेप टू क्लियर हुआ, स्टेप टू क्लियर है। पहले अप्लाइड फ्लक्स से अपोजिट मानो इंड्यूस्ड फ्लक्स, और इंड्यूस्ड फ्लक्स से निकाल दो करंट, इंड्यूस्ड फ्लक्स से निकाल दो मेरे भाई करंट। अब क्या करो स्टेप नंबर थ्री में, Assume a resistor connected across winding to find voltage. ठीक है भाई मेरे, बहुत सीधा सीधा तरीका करा दिया। अरे भाई रेजिस्टेंस ले लो एक, रेजिस्टेंस में करंट प्लस से माइनस ही जाता है ना, इधर भी एक रेजिस्टेंस ले लो, रेजिस्टेंस में करंट प्लस से माइनस जाता है। ये आ गई पोलैरिटी, ये आ गई मेरे भाई polarity. Is this clear? Polarity कैसे निकालनी है ईएमएफ की, ये सबको क्लियर है कि नहीं है? ये सबको क्लियर है, ये सबको क्लियर होना चाहिए। How to find the polarity, how to find the polarity, is that clear? चलो भाई इतना अपना काम खत्म होता है। अब मैंने आपको अभी एक रूल ये भी बताया था कि दोनों तरफ डॉट की पोलैरिटी सेम होती है, दोनों तरफ डॉट की पोलैरिटी सेम होती है, उस अनुसार आप डॉट भी तो लगा ही सकते हो। लो भैया डॉट लगा लो, दोनों प्लस वाले पे लगा दो या तो दोनों माइनस वाले पे लगा दो, या तो दोनों पे प्लस लगा दो या दोनों में बाई माइनस पे लगा दो। Is that clear? दोनों में या तो प्लस पे लगा दो या दोनों में माइनस पे। अब देखो ईएमएफ का एक तरीका N D phi by D T भी होता है, उसकी पोल खोलते हैं N D phi by D T की, कि क्या लगता है, क्योंकि आपको कई बार ये कंफ्यूजन आता है यार कि कुछ टीचर ये पढ़ाते हैं ईएमएफ फ्लक्स से लीड करता है, ईएमएफ फ्लक्स से कुछ लोग कहते हैं लैग करता है, तो होता क्या है? देखो मैं ये कहता हूं मेरे भाई, अगर transformer winding diagram is given, या पहले चलो इज नॉट गिवन, अगर वाइंडिंग दिखाएगा ही नहीं, अगर वाइंडिंग दिखाएगा ही नहीं, तब आपने क्या करना है, तब आपने लगाना है minus N D phi by D T, minus N D phi by D T. और अगर आपने minus N D phi by D T लगाया तो EMF lags flux by 90 degree. ये कब होगा, ये कब होगा? जैसे मान लो मैंने फ्लक्स का ग्राफ दे दिया और मैंने ट्रांसफॉर्मर आपको दिखाया ही नहीं, मैंने अगर आपको फ्लक्स का ग्राफ दे दिया और मैंने आपको ट्रांसफॉर्मर दिखाया ही नहीं, तब आप लगाओगे minus N D phi by D T, minus N D phi by D T. ठीक है मेरे भाई, If transformer winding diagram is given, if transformer winding diagram is given, तब क्या होगा? तब आपको पोलैरिटी निकालनी पड़ेगी। पोलैरिटी कैसे निकाली जाएगी ये मैंने आपको तीन स्टेप में एक्सप्लेन किया है। तो मैं कहता हूं यहां पे you have to derive the polarity, you have to derive the polarity. Polarity तो डिराइव करनी पड़ेगी। पोलैरिटी अगर डिराइव की, अब देखो दो केसेस हो सकते हैं। केस वन, पोलैरिटी जो क्वेश्चन में गिवन है, पोलैरिटी जो क्वेश्चन में गिवन है is same as the polarity derived, is same as the polarity derived, तब तो आप लगाओगे N d phi by D T, N d phi by D T, और इस केस में ईएमएफ लीड करेगा फ्लक्स से, इस केस में ईएमएफ लीड करेगा। दूसरा केस ये हो सकता है मेरे भाई, ये मैं अभी आपको क्वेश्चन से दिखाऊंगा भी कि polarity derived, polarity derived is opposite to polarity given. अगर दोनों पोलैरिटी अपोजिट हैं तब आप लगाओगे माइनस साइन। अब ये माइनस क्यों आया है? ये तो बंधु आया है आपका नेटवर्क के कारण, नेटवर्क के कारण। अगर दो वोल्टेज अपोजिट हो जाएं, दो वोल्टेज अगर अपोजिट हो जाएं तो उनके बीच में एक माइनस आ जाता है। यही तो केवीएल का रूल है, यही तो केवीएल का रूल है। और इसके अंदर आ जाएगा EMF lags flux by 90 degree. समझ गए? समझ गए? ये मैंने पूरा रहस्य खोल दिया जो आज तक डिबेट चलती आई है पीएस भीमरा वर्सेस नागराज कोठारी की। ठीक है, दोनों के फेजर अलग-अलग होते हैं, तो कहां कौन सा फेजर लगेगा, कहां प्लस लगेगा, कहां माइनस लगेगा, ये ankit goyal के सौजन्य से आपके लिए स्पॉन्सर्ड बाय ankit goyal, ठीक है, brought to you by Ankit Goyal, क्योंकि ये वाला डिकोडिंग, ये वाला डिकोडिंग मैंने खुद किया है, ऑनेस्टली ये वाला डिकोडिंग मैंने खुद किया है, क्योंकि बुक्स के अंदर ये कंट्रोवर्सी है, बुक्स के अंदर ये कंट्रोवर्सी है। अब देखो इसका एप्लीकेशन देखते हैं, एक सवाल लगा के देखते हैं, तब ये चमकेगा कि कैसे हुआ।
ये देखो, ये क्वेश्चन ट्राई करो। क्वेश्चन में मैंने ये पूछा है आप लोगों से, find the RMS value of EPQ and ERS, EPQ and ERS। अब ये EPQ क्या है ना, EPQ, EPQ ऐसा होगा, PQ का मतलब होता है P plus Q minus, ERS का मतलब है ये। तो ये पोलैरिटी आपको ना नाम के अंदर ही दे रखी है, ये पोलैरिटी आपको नाम के अंदर ही दे रखी है। EPQ का मतलब P पॉजिटिव Q नेगेटिव और ERS का मतलब R पॉजिटिव S नेगेटिव। अब देखो मैंने फ्लक्स भी बना रखा है, मैंने फ्लक्स भी बना रखा है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले मेरे बंधु पोलैरिटी डिराइव कर लो। दोनों वाइंडिंग में जो मैंने तीन स्टेप वाला मेथड बताया है उससे पोलैरिटी डिराइव करो और उसके बाद आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। जो मैंने तीन स्टेप वाला मेथड बताया ना, एक बार डिराइव करो। देखो इसमें मैं क्या बोलूंगा, मैं लाइट कलर से बना रहा हूं फ्लक्स। ये जो फ्लक्स आपको दिखाया गया है ना, ये एक्चुअल में ऐसा है, ठीक है, ये ऐसा है। अब मैं कह रहा हूं कि आपको क्या करना है, आपको स्टेप वन लगाना है सबसे पहले कि induced flux opposite to the applied flux. ये आ गया नीचे, <coughs> ये आ गया ऊपर। ये दोनों कौन से फ्लक्स हैं? Induced flux. अब ये एक बार इंड्यूस्ड फ्लक्स आपके पास बेटा आ गए, अब आप क्या करो, अब आप फ्लक्स देख के करंट बना लो। फ्लक्स नीचे है तो करंट राइट में, सॉरी लेफ्ट में, करंट लेफ्ट में, तो करंट यहां से लीव करेगा और यहां से एंटर। अगर करंट यहां से लीव किया तो यहां आएगा प्लस माइनस। ये जो पोलैरिटी है ये मैंने डिराइव की, माइनस ये मैंने डिराइव की है और बाहर वाली पोलैरिटी गिवन है, अंदर वाली मैंने डिराइव की है और बाहर वाली पोलैरिटी गिवन है। अब ये वाला फ्लक्स देख लो, ये फ्लक्स ऊपर है तो इससे करंट कैसे आएगा, राइट में।
अब अगर रेजिस्टेंस लगा के सोचोगे तो प्लस माइनस ऐसे ही आएगा। अब ये देखो प्राइमरी साइड पे जो पोलैरिटी मैंने निकाली और जो क्वेश्चन में गिवन है वो है अपोजिट। सेकेंडरी पे जो मैंने निकाली और जो क्वेश्चन में गिवन है वो है पैरेलल, वो है सेम। प्राइमरी पे फिर से देखो मैंने निकाला प्लस माइनस, क्वेश्चन में गिवन था माइनस प्लस। सेकेंडरी पे मैंने निकाला प्लस माइनस, क्वेश्चन में भी गिवन था प्लस माइनस। तो मैं कहूँगा कि प्राइमरी साइड ई पी क्यू होगा माइनस, माइनस लगाना पड़ेगा ना, पोलैरिटी उल्टी आई है, और सेकेंडरी साइड सेम आई है तो कोई माइनस की जरूरत ही नहीं है। लो भैया ये बन गया, ठीक है, ये क्लियर है। अरे सोर्स देने की जरूरत नहीं है ना शुभम, ये जो फ्लक्स आ रहा है फाई, ये किसी भी कारण से आ रहा हो, हमें क्या करना है, हमें तो इस फ्लक्स से ये बताना है दोनों वाइंडिंग में जो ईएमएफ बनेगा उसका आरएमएस वैल्यू। हमें ये मतलब नहीं है फ्लक्स आया कहां से, हमें तो ईएमएफ इंड्यूस्ड की आरएमएस वैल्यू से मतलब है। अब क्या करते हैं, d phi by D T निकाल लेते हैं फ्लक्स के ग्राफ से। यहां पे देखो कितना आएगा, d phi by D T is point zero zero nine, तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट वन फाइव। यहां तो स्लोप जीरो आएगा, सिंपल है। यहां स्लोप कितना आएगा, डिक्रीजिंग है ना, नेगेटिव आएगा, माइनस पॉइंट फोर फाइव, ये आ गया स्लोप, ठीक है, ये आ गया स्लोप। अब क्या करना है, अब क्या करना है मेरे भाई, अब ईएमएफ का ग्राफ बना लो। पहला है minus two hundred D phi by D T, पहला है आपका minus two hundred D phi by D T. देखो मैं दोनों ईएमएफ का ग्राफ बनाता हूं आपके लिए, ठीक है भाई। ये दोनों एक्स एक्सिस ले ली मैंने। अब टाइम की एक्सिस पे कितना कितना लेना है, पॉइंट जीरो सिक्स, फिर पॉइंट वन, पॉइंट वन टू।
ठीक है भाई, अब देखो यहाँ पे कितना है, minus two hundred into point one five, minus two hundred into point one five कितना आएगा, माइनस थर्टी, माइनस थर्टी। ठीक है, माइनस थर्टी आ गया। अब <coughs> जीरो पे तो ईएमएफ जीरो आएगा, फिर minus two hundred into point four five that is ninety, that is ninety. ठीक है, ये बन गया। अब इस पे आ जाओ, five hundred into point one five seventy five, फिर जीरो वाले स्लोप में तो जीरो आएगा, फिर seventy five into, uh, sorry five hundred into point minus point four five that is minus two twenty five. चलो <coughs> थोड़ा सा रफ डायग्राम बनाए। अब इस ग्राफ का आरएमएस निकालना तो टफ नहीं है, इस ग्राफ का आरएमएस आप लोग निकाल सकते हो। तो मैं कहता हूँ ईपीक्यू कितना आएगा, आरएमएस कितना आएगा। सबसे पहले thirty square into point zero six, तो ये कितना आएगा 900 यानी 54, फिर 1800 यानी 36, 54 प्लस 36 90। ये एक बार कैलकुलेट करो जरा जल्दी से कितना आ रहा है।
और ईआरएस निकालने का इजी तरीका क्या है, कौन निकालेगा अलग से आरएमएस, ऐसे निकाल दो, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है, ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है नाइन हंड्रेड इंटू फिफ्टी फोर हो गया, ये अट्ठारह सौ छत्तीस नब्बे, ये तो कैलकुलेशन अपनी ठीक है, twenty seven point three eight, ठीक है। और इसके बाद sixty eight point four six, ठीक है, twenty seven point three eight और सिक्सटी एट पॉइंट फोर सिक्स, यही बन रहा है ना, यही आ रहा है भाई। यहां पे तो ये थर्टी आ रहा है, two hundred into point one five और two hundred into point four five, ये आ रहा है नाइनटी, ये सेवेंटी सिक्स पॉइंट फोर एट बन रहा है यार। एक सेकेंड, ये हो गया, अच्छा मैंने ये टोटल गलत कर दिया है, ये एट्टी वन हंड्रेड होगा, एट्टी वन हंड्रेड, तो ये हो गया one sixty two, one sixty two, eighty one hundred से हो गया वन सिक्सटी टू और ये हो गया fifty four, forty two point four two six ये बन रहा है। तो कौन सा ऑप्शन आएगा? C, the answer will be C, ठीक है। तो जो आंसर आएगा वो सी आएगा। श्रुति पॉइंट जीरो टू इसलिए हुआ ना, ये जो वेट था ये पॉइंट जीरो टू है, ठीक है। इसके लिए आप लोग ये एक बार देख लेना अगर समझ नहीं आया कि कैसे, कैसे आरएमएस वैल्यू निकाली जाती है किसी भी वेवफॉर्म की, ठीक है भाई। आकाश क्लियर हुआ ये? एक चीज बताओ मेरे भाई, क्लियर हुआ किस तरीके से आरएमएस आएगा? चलो अगला ट्राई करो, अगले का आंसर सबसे पहले आकाश देने वाला है भाई। चलो सभी लोग लग जाओ, देखते हैं कौन पहले निकालता है, कौन पहले निकालता है ये हम लोग देखने वाले हैं। कम ऑन एवरीबॉडी, क्या बोला है? ईएमएफ पर टर्न दिया है 13 वोल्ट, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज, प्राइमरी और सेकेंडरी टर्न्स पूछे गए हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी टर्न्स पूछे गए हैं मेरे भाई। रितु ने दे दिया है सबसे पहले आंसर सी, बाकी लोग भी निकालें एक बार देखें तो सही। <coughs> और देखो देखते देखते ऑलमोस्ट 2 आवर्स हो चुके हैं हमें, ओनली 1 आवर To Go, लेकिन कोर्स अभी काफी बचा, आपको स्पीड से चलना पड़ेगा मेरे भाई, स्पीड से चलना पड़ेगा। देखो इस तरह के क्वेश्चन में हमेशा स्टार्ट करना एलवी साइड से, always start from LV side. अब यहां वोल्टेज दी गई है 220, नंबर ऑफ टर्न्स हमें नहीं पता, मैंने नंबर ऑफ टर्न्स मान लिया एनएल, एक सेकेंड, लेकिन ईएमएफ पर टर्न डायरेक्टली दिया है ना, तो ऐसे कर लो। देखो ईएमएफ पर टर्न है 13 इंटू एनएल, तो यहां से एनएल निकाल लेंगे, यहां पे एनएल निकाल लेंगे, ये आएगा 16.923, ठीक है। तो इसको मेरे भाई अप्रोक्सीमेट कर लेंगे 17 पे, 17 पे। अब एक बार ये आ गया, अब आप क्या करते हो ध्यान देना, <coughs> अब आप टर्न्स रेशियो से निकालते हो आंसर। अब आप मेरे भाई टर्न्स रेशियो से निकालते हो तो आप लिखते हो 2200, तो ये आ गया 170, 170 आ गया, ठीक है। अब इसके बाद पूछा है एरिया, एरिया कैसे निकलेगा, 13 इक्वल टू ईएमएफ पर टर्न क्या होता है 4.44 एफ फाइव, फाइव, फाइव के लिए B into area, B into area, तो यहां से एरिया निकाल सकते हो 13 divided by 4.44 divide by 50 divided by 1.4, तो ये आएगा 418.27 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है भाई। तो आंसर आया ए, आंसर आया हमारा ए।
Is that clear? चलो अगला ट्राई करो, अगला ट्राई करो भाई सभी लोग। Come on everybody, next question, next question. Remember whenever we are, we want to find number of turns, always start from LV side. कभी भी नंबर ऑफ टर्न्स निकालने हैं आप एलवी साइड से ही स्टार्ट करोगे और एचवी साइड के टर्न्स फिर टर्न्स रेशियो से निकाले जाएंगे। चलो भाई देखें, a single phase 50 hertz transformer has 3 winding, 220 volt primary, 600 volt secondary, center tapped 11011 volt tertiary. For a net core area of 75 centimeter square, हमें नंबर ऑफ टर्न्स बताने टर्शरी वाइंडिंग में, नंबर ऑफ टर्न्स बताने टर्शरी वाइंडिंग में। अब अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया, देखो टर्शरी की जो रेटिंग दी गई है, इसका मतलब देखो ये होता है कि टर्शरी जो है सेंटर टैप्ड है, टर्शरी जो है सेंटर टैप्ड है और दोनों साइड पे ऑन बोथ साइड्स उसके जो वोल्टेज है वो वोल्टेज कितनी है मेरे बंधु, वो वोल्टेज है 11 वोल्ट। तो जो टोटल वोल्टेज आने वाली है, जो टोटल वोल्टेज आने वाली है that is your 22 volt. Total जो वोल्टेज आने वाली है that is 22 volt. अब 22 equal to 4.44 F, number of turns तो पूछा ही है, <coughs> बी है 1.2, तो यहां से मेरे भाई नंबर ऑफ टर्न्स कितने आ गए, यहां से आपके नंबर ऑफ टर्न्स कितने आ गए, 22 divide by 4.44 divide by 50 divide by 1.2 divide by 75 into 10 to the power 4। ये आए 11 पॉइंट, यही बन रहा है 11.011। लेकिन अब देखो मेरे भाई, अब देखो मेरे भाई कि यहां पे, यहां पे सेंटर टैपिंग है। सेंटर टैपिंग जब होती है, जब उसके दोनों तरफ बराबर बराबर टर्न्स दिए जाते हैं, बराबर बराबर टर्न्स दिए जाते हैं, इसीलिए, इसीलिए नंबर ऑफ टर्न्स आपको लेने पड़ेंगे 12। It must be even due to centre tapping.
Due to centre tapping. अगर सेंटर टैपिंग नहीं होती तो आप ऑड नंबर ऑफ टर्न्स भी ले सकते थे। तो आंसर आ गया बारह, आंसर आ गया बारह। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब बात करते हैं transformer at no load, transformer at no load. अब देखो, जब ट्रांसफॉर्मर पे कोई लोड लगा नहीं होता तब वो सप्लाई से, तब वो सप्लाई से करंट उठाता है दो कारण से। पहला कारण होता है फ्लक्स बनाने के लिए, पहला कारण होता है फ्लक्स बनाने के लिए, दूसरा कारण होता है लॉसेस सप्लाई करने के लिए। First reason is to produce the flux, second reason is to produce और is to supply the losses, is to supply the losses. तो हम ये कहते हैं that there are two components of no load current. First component <coughs> is magnetizing current I mu and the second component is the core loss current IW. ठीक है, अब ये मैग्नेटाइजिंग करंट किस काम का है? मैग्नेटाइजिंग करंट यूज होगा फ्लक्स बनाने में, और आपका कोर लॉस करंट यूज होगा कोर लॉसेस के, कोर लॉसेस को सप्लाई करने में। ठीक है, तो that means this will contain real power, क्योंकि losses, losses always consume real power. और जो फ्लक्स बनाने में करंट जाता है मेरे भाई, magnetising current, that is, that is related to your reactive power, that is related to your reactive power. ये रिएक्टिव पावर से रिलेटेड है। अब देखो इसके अंदर, इसके अंदर हम लोग कैसे फेजर डायग्राम दिखाते हैं। सबसे पहले फेजर बनता है फ्लक्स का। इस फ्लक्स को बनाने के लिए, इस फ्लक्स को बनाने के लिए जो करंट लगेगा that will be magnetising current.
which lies in the same phase. अब जैसा मैंने बोला, अगर ट्रांसफॉर्मर का डायग्राम ना दिखाए तो आप ईएमएफ लेना minus N D phi by D T. अगर ऐसा लिया तो आपका जो ईएमएफ है that lags the flux by 90 degree. तो अब यहाँ पे जो आप ईएमएफ दिखाओगे मेरे भाई, जो आप ईएमएफ दिखाओगे that will lag the flux, और दोनों ईएमएफ सेम फेज में होंगे, E1 और E2। आप कहोगे सर E2 लंबा क्यों बनाया, E2 लंबा क्यों बनाया? E2 लंबा इसलिए बनाया मेरे भाई, मैंने ये मान लिया E2 by E1 equal to N2 by N1, हमने ये मान लिया N2 is greater than N1, यानी कि स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर, यानी कि स्टेप अप ट्रांसफॉर्मर। ठीक है, अब इसके बाद हम बना देते हैं मेरे भाई V1। V1 जो बनता है that is opposite to E1। अब आप कहोगे सर अपोजिट क्यों बनाया? देखो V1 और E1 होते सेम फेज में है, practically, practically V1 and E1 are in same phase but shown opposite to satisfy Lenz law. ठीक है, दिखाते अपोजिट हैं लेंज लॉ दिखाने के लिए, लेंज लॉ दिखाने के लिए, यानी इफेक्ट अपोजेस द कॉज। तो अगर कॉज V1 है तो E1 उसे अपोज कर रहा है, बस इसीलिए अपोजिट दिखाते हैं। प्रैक्टिकली डरना मत, प्रैक्टिकली दोनों सेम फेज में आते हैं। अब देखो बंधु, इसके बाद जो कोर लॉस है वो रियल पावर है, तो उसका करंट वोल्टेज के सेम फेज में आना चाहिए। ठीक है, तो ये दिखा दिया I W in the same phase as the voltage. Same phase में क्यों दिखाया? क्योंकि रियल पावर आना चाहिए। अब ये I W और आई म्यू जुड़ करके क्या बना देते हैं? ये बना देते हैं आई नॉट, और आई नॉट और we one के बीच का एंगल होता है फाई नॉट, फाई नॉट। तो हम क्या कहते हैं, ये जो फाई नॉट है, यहां कॉस फाई नॉट होता है आपका नो लोड पावर फैक्टर। ठीक है, तो ये फेजर डायग्राम आप सभी लोगों को याद रहना चाहिए, ट्रांसफॉर्मर का नो लोड का फेजर डायग्राम, कि इसके अंदर दो करंट होते हैं आई म्यू और I W, और दोनों का रिजल्टेंट आता है आई नॉट। अब देखो इस कंसेप्ट को और क्लियर करते हैं क्वेश्चन से। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, a 100 kVA 2400 by 240 volt 50 hertz single phase transformer has an exciting current 0.64 and a core loss 700 watt when HV side is energized with rated voltage and frequency. If the transformer supplies a load current of 40 ampere 0.8 lagging, calculate primary current and power factor. ये जो एक्साइटिंग करंट की बात कर रहा है क्वेश्चन के अंदर, ये करंट आपका होता है no load current. Exciting current का मतलब होता है no load current I naught, इसको आई म्यू मत समझना। तो देखो क्वेश्चन में क्या बोला है मेरे भाई कि I naught is 0.64 ampere, core loss which is V into IW is 700। तो देखो यहां से IW निकल आएगा 700 बाय वोल्टेज, यानी 7 बाय 24 एम्पियर। एक बार ये आ गया तो आई म्यू भी आ जाएगा, I naught square minus I W square. देखो मैं कैलकुलेटर से निकाल लेता हूं, ये आ रहा है मेरे भाई 0.5696 और ये आ रहा है 0.2916। अब देखो ये वैसे भी प्रैक्टिकली भी होता है, प्रैक्टिकली भी आपको पता होना चाहिए। Practically I mu dominates I W, practically I mu dominates I W. अब इसने बोला है कि ट्रांसफॉर्मर जो है एक लोड करंट सप्लाई कर रहा है, ट्रांसफॉर्मर जो है एक लोड करंट सप्लाई कर रहा है और वो लोड करंट कितना है, 40 एम्पियर 0.8 लैगिंग। इस लोड करंट को आप प्राइमरी साइड पे रेफर कर लो, 40 into HV side पे रेफर कर रहा हूं मैं इसको। एचवी साइड पे अगर मैंने इसको रेफर किया मेरे भाई तो ये 4 एम्पियर बनेगा। <coughs> अब देखो आपको प्राइमरी करंट चाहिए, ये जो 4 एम्पियर है इसका एंगल होगा minus thirty six point eight six, point eight lagging है। फिर ये जो I W है इसका एंगल तो जीरो ही रहेगा, और ये जो आई म्यू है इसका एंगल माइनस नाइनटी होता है, ये वोल्टेज से 90 डिग्री लैग करता है। ये आ गया। तो यहां से मेरे भाई आपको टोटल करंट मिलेगा, यहां से मेरे भाई आपको टोटल करंट मिलने वाला है, ठीक है। मैं लिख ले रहा हूं कैलसी में। 4.5836 माइनस 40.37। अब अगर आपको प्राइमरी करंट का पावर फैक्टर चाहिए तो cos 40.37, cos 40.37 कितना आ जाएगा मेरे भाई? 0.7618। ठीक है, तो कौन सा आंसर आया? बी आ गया ना, बी आया सभी लोगों का, बी आया। अच्छा सी आए, डी आएगा, सॉरी 0.76 आ रहा है ना, हाँ बिल्कुल डी आएगा। The answer will be D, the answer will be D. ठीक है, बी नहीं आएगा, आंसर डी आएगा। चलो आगे चलते हैं, प्रैक्टिकल ट्रांसफॉर्मर की बात करते हैं। तो देखो सबसे पहले हमने क्या क्या दो करंट इंट्रोड्यूस कर दिए, मैग्नेटाइजिंग करंट, मैग्नेटाइजिंग करंट और क्या इंट्रोड्यूस कर दिया हमने, core loss component of current, core loss component of current. अब मैं इंट्रोड्यूस करता हूं वाइंडिंग रेजिस्टेंस और leakage reactance. So practical transformer में <clears throat> हम कहेंगे it will also contain, it will also contain winding resistance and leakage reactance. तो इसके अंदर फेजर डायग्राम में क्या डिफरेंस आता है, इसके अंदर फेजर डायग्राम में क्या डिफरेंस आता है मेरे भाई? सबसे पहले देखो ये फाई बना लेते हैं, फाई के सेम फेज में दिखा देते हैं आई म्यू, ठीक है। फिर फाई से लैगिंग बना देते हैं दोनों ईएमएफ, फाई से लैगिंग बना देते हैं दोनों ईएमएफ। अब E1 से उल्टा, अब की बार V1 मत दिखाना, प्रैक्टिकल ट्रांसफॉर्मर है, अब की बार आप दिखाओगे माइनस E1, क्या दिखाओगे? Minus E1, minus E1, ठीक है। अब इसके फेज में क्या जाएगा? I W, I W और आई म्यू का सम मिलके क्या बनेगा? सम मिलके बनाएगा आपका आई नॉट। अब आपने अगर लोड लगाया है मेरे भाई, अगर आपने लोड लगाया है तो सेकेंडरी वाइंडिंग में करंट होगा आई टू, सेकेंडरी में करंट होगा आई टू, लैगिंग मान लिया क्योंकि ज्यादातर लोड लैगिंग पावर फैक्टर होते हैं। अब ये जो आई टू है इससे अपोजिट लेंज लॉ दिखाने के लिए हम दिखा देते हैं I one dash, I one dash, और I one dash और आई नॉट को, I one dash और आई नॉट को जोड़ करके ये बन जाता है I one, ठीक है। ये फेजर बन गया I one primary current. अब एक बार I one आ गया, अब हमें क्या करना है, दोनों साइड की टर्मिनल वोल्टेज निकालनी है। तो E2 में से पहले मैंने सब्ट्रैक्ट किया मेरे बंधु I two R, I two R two. अब मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा minus J I two X two, minus J I two X two, तो minus J I two X two आएगा कुछ इस टाइप से, और यहां से टोटल जो बनेगा ये बनेगा we to. अब ऐसे ही माइनस ई वन में, माइनस ई वन में ऐड करोगे I one are one, ये ऐड किया I one are one, फिर इसमें ऐड करोगे J I one X one, J I one X one add किया, तो मेरे भाई यहां से जो फेजर बनेगा that will be V1। तो हमने क्या किया है, यहां पे हमने वाइंडिंग का रेजिस्टेंस, वाइंडिंग का रेजिस्टेंस, हमने वाइंडिंग का रेजिस्टेंस और लीकेज रिएक्टेंस को इंक्लूड कर लिया है, इंक्लूड कर लिया है। तो प्रैक्टिकली देखो क्या होता है, practically I one dash and I two have same phase but, but they are drawn, but they are drawn opposite to show Lenz law. They are drawn opposite to show Lenz law. Is that clear? अब देखो इक्विवेलेंट सर्किट कुछ ऐसा दिखता है, यहां R1 और R2 क्या हैं, ये होते हैं वाइंडिंग के रेजिस्टेंस, ये होते हैं मेरे भाई वाइंडिंग के रेजिस्टेंस। X1 X2 क्या होते हैं, ये होते हैं लीकेज रिएक्टेंस, लीकेज रिएक्टेंस। अगर देखो आपको ये जानना है लीकेज रिएक्टेंस आया कहां से, लीकेज रिएक्टेंस का प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस क्या है, तो फिर आप मेरे मशीन के कंप्लीट वाले वीडियोस देखो जो कि ऑलरेडी इस चैनल पे प्रेजेंट है। Are not क्या है, Are not है कोर लॉस रेजिस्टेंस, यानी एक ऐसा रेजिस्टेंस जो कोर लॉस को शो करता है। XM क्या है, मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस, मैग्नेटाइजिंग रिएक्टेंस। तो are not में जो करंट जाता है that is I W, XM में जो करंट जाता है that is I mu, और दोनों में मिला के जो जाता है that is I not. ये करंट है I one dash और ये करंट आ गया I one, ये हो गया I two. I one dash क्या होता है, that is I two into N two by N one, I two into N two by N one, I two into N two by N one. ठीक है, is that clear?
अब देखो मेरे भाई, लेकिन ज्यादातर क्या करते हैं, ज्यादातर क्या करते हैं कि अप्रोक्सीमेट सर्किट का यूज किया जाता है। अब ये अप्रोक्सीमेट सर्किट में क्या करना होता है, ये जो शंट वाली ब्रांच है इसे शिफ्ट कर दिया जाता है यहां पे, ठीक है। तो मैं आपको अप्रोक्सीमेट सर्किट भी दिखा देता हूं। Let me show you approximate circuit as well. देखो इस टाइप से ये अप्रोक्सीमेट सर्किट हो जाता है, ये रेजिस्टेंस हो जाता है आर जीरो वन, ये एक्स जीरो वन, ये आर नॉट, ये एक्स नॉट. अब ये वोल्टेज को ना ईएमएफ समझने की गलती मत करना, ये है we to dash और ये है we to. We to dash क्या होता है, V two into N one by N two. अब इस सर्किट के अंदर करंट्स कैसे होते हैं, this is I naught, I W, I mu, I one dash, I two, ठीक है। ये हो जाता है अपना अप्रोक्सीमेट इक्विवेलेंट सर्किट। मेरे भाई आई टू डैश नहीं बनाया मैंने फेजर में, I one dash दिखाया है, ये I one dash दिखाया है। ये I one dash secondary का रिफ्लेक्शन है प्राइमरी में। जो सेकेंडरी करंट है उसे जब प्राइमरी में रेफर करते हो तो उसे मैं I one dash कहता हूं, उसे मैं I one dash कहता हूं, जो कि मैंने यहां भी दिखाया है, ठीक है।
ठीक है भाई। अब देखो अप्रोक्सीमेट सर्किट का एक question, a 460 by 2400 volt transformer has a series leakage reactance of 37.2 ohm referred to HV side, 25 kilowatt power at unity power factor. ये लोड की इंफॉर्मेशन दी गई है। If the voltage on LV side is 450, then what is the, then the voltage and the power factor on HV side will be, on HV side will be. हाँ शिवम, V2 secondary का टर्मिनल वोल्टेज है, ठीक है। अब देखो बंधु, इस क्वेश्चन के अंदर क्या दिया है कि HV side पे एक रिएक्टेंस आपको दे दिया है और मेरे भाई आपको ये बोला गया है कि यहां पे जो लोड है ना, वो लोड है 25 kilowatt at UPF, 25 kilowatt at UPF. अब हमसे पूछा ये गया है कि यहां का वोल्टेज क्या होगा और पावर फैक्टर क्या होगा, वोल्टेज और पावर फैक्टर। तो देखो मेरे भाई, हमें यह बताया गया है कि यहां पे जो वोल्टेज मेजर की गई है दैट इज 450 और ये टर्न्स रेशियो क्या होगा, HV is to LV। अब आप ये मत कहना सर दिया तो 460 बाय 2400 है, आपने उल्टा कैसे लिया? उल्टा ऐसे लिया कि ये वाली साइड HV है और ये वाली साइड LV है, ये वाली साइड LV है। अब देखो बंधु, पहले ना आप ये 450 वाली वोल्टेज को यहां रेफर कर लो, ये रेफर कर लो, 450 इंटू 2400 डिवाइडेड बाय 460, यह आएगा 2347.826 वोल्ट, ठीक है। अब देखो जब लोड को रेफर करते हैं, जब लोड को या किसी पावर को रेफर करते हैं तो पावर, पावर सेम रहती है, पावर सेम रहती है। यानी जब लोड को प्राइमरी पे ले आओगे जब लोड को प्राइमरी पे ले आओगे वो तब भी कितना रहेगा? वो तब भी रहेगा 25 किलोवाट यूपीएफ, यूपीएफ। तो अब आप I one निकाल लो, आप I one निकाल लो डायरेक्टली, पच्चीस हजार बाय वी कॉस फाई, पच्चीस हजार, ये आ गया ten point six four eight ampere. अब बस केवीएल लगाने की देरी है मेरे भाई, बस केवीएल आपको लगा देना है, जिससे कि आपको मिल जाएगा V1, जिससे कि आपको मिल जाएगा V1। तो ये आ रहा है मेरे बंधु 2381, ऑलमोस्ट इतना ही आ रहा है, एंगल 9.57 डिग्री वोल्ट। अब अगर पावर फैक्टर की बात करें तो करंट का एंगल तो जीरो है, वोल्टेज का है 9.57, तो कॉस ऑफ 9.57 कितना आ जाएगा? 0.986 लैगिंग। लैगिंग क्यों? क्योंकि वोल्टेज का एंगल करंट से ज्यादा आया, करंट का एंगल जीरो आया और वोल्टेज का 9.57 आया, इसीलिए current is lagging behind the voltage. अब आगे आ रहे हैं अगला open circuit test. Open circuit test, open circuit test क्यों किया जाता है मेरे भाई? ये किया जाता है to determine, to determine core loss and shunt branch parameters, to determine core loss and shunt branch parameter. क्या करते हैं हम लोग? क्या करते हैं हम लोग? हम लोग करते हैं open circuit test. Open circuit test. Shubham कह रहे हैं क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ नहीं आई। देखो शुभम, क्वेश्चन में क्या बोला? Series leakage reactance is 37.2 ohm, 37.2 ohm refer to HV side, यानी 37.2 ओम रिएक्टेंस है कहां पे? एचवी पे। लोड दिया है 25 kilowatt unity power factor on LV side.
लो वोल्टेज साइड पे लोड दिया है। अब बोला लो वोल्टेज साइड पे अगर वोल्टेज मालूम चल रही है साढ़े चार सौ, तो ये बताओ एचवी पे वोल्टेज कितनी है और उतना पावर फैक्टर भी कितना होगा, पावर फैक्टर भी कितना होगा। ठीक है, बस ये था। तो अब ओपन सर्किट टेस्ट किया जाता है to determine the core loss and the shunt branch parameter. यहां पे देखो क्या होता है। अच्छा, एक दो पॉइंट और बता देता हूं, फिर मैं आपको रिजल्ट्स देता हूं। <coughs> ओपन सर्किट टेस्ट में conducted on LV side, LV side पे कंडक्ट किया जाता है at rated voltage and frequency. अब यहां पे वॉट मीटर रीडिंग कितनी आती है? कोर लॉस के बराबर आती है। एमीटर रीडिंग कितनी आती है? आई नॉट के बराबर आती है। और वोल्ट मीटर रीडिंग कितनी आती है? V1 के बराबर। ठीक है, अब यहां पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले cos phi naught is core loss by V1 I naught. Then ये जो शंट रेजिस्टेंस है आरसी, आरसी कैसे निकाल लेते हैं? V1 square by P core, और एक्सएम निकाल देते हैं RC by tan phi naught, RC by tan phi naught. Phi naught यहां से आ जाएगा कॉस फाई नॉट से, फाई नॉट आ जाएगा कॉस फाई नॉट से। आशुतोष पूछ रहे हैं V2 dash equal to V one into N one by N two क्यों नहीं हुआ? मेरे भाई ये कौन सा रेफरल लगा रहे हो N one by N two से? N one by N two, देखो ये जो we to dash है, ये we to dash क्या है? V two into N one by N two, V two into N one by N two. Destination upon source करते हैं ना, सेकेंडरी से प्राइमरी जा रहे हो तो प्राइमरी बाय सेकेंडरी, और प्राइमरी से सेकेंडरी जाओ तो सेकेंडरी बाय प्राइमरी, यानी जहां जा रहे हो वो ऊपर और जहां से जा रहे हो वो नीचे। ठीक है, अब हम अगले टेस्ट पे आ गए, that is the short circuit test. Short circuit test का यूज होता है to determine series branch parameter, to determine series branch parameter और टू डिटरमाइन कॉपर लॉस। ठीक है मेरे भाई, अब यहां पे क्या होता है, ये कंडक्ट किया जाता है, this is conducted on, on HV side at rated current and frequency. अब यहां पे रिलेशंस क्या होते हैं मेरे भाई, Z01 होता है VSC बाय ISC आ जाती है इंपिडेंस। R01 होता है जो वॉट मीटर की रीडिंग आई ओवर ISC स्क्वायर, और फिर X01 निकाल देते हैं root over Z01 square minus R01 square. अब देखो हर बार ऐसा जरूरी नहीं है, हर बार ऐसा जरूरी नहीं है क्योंकि आपका ये जो टेस्ट है ये रेटेड करंट पे गिवन हो, ऐसा हर बार जरूरी नहीं है। तो अगर ये रेटेड करंट पे नहीं गिवन है तो जो कॉपर लॉसेज आएंगे they will not be the full load copper losses. जो कॉपर लॉसेज आएंगे they will not be the full load copper losses. तो मेरे भाई if test is not conducted at rated current, then PSC is not equal to PCUFL. Okay, तब हमें ऐसे करके PCUFL निकालना पड़ता है, PCUFL निकालना पड़ता है। ठीक है, ये क्लियर है। Copper loss at full load कैसे निकालते हैं, कॉपर लॉस एट फुल लोड कैसे निकालते हैं। अब देखो इस पे एक क्वेश्चन आपके लिए, टेस्टिंग पे एक क्वेश्चन, आप 50 kVA 2200 by 110 volt transformer when tested gave the following result. Open circuit test on LV side 400 watt 10 ampere 110 volt. Short circuit test on HV side 808 volt 20.5 ampere 90 volt. Calculate all parameter referred to LV side. ठीक है, अब देखो मेरे भाई, अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूं यहां पे एक नया टेक्निक कि कैसे पूरे के पूरे टेस्ट को ही रेफर कर सकते हो, कैसे पूरे के पूरे टेस्ट को रेफर कर सकते हो, ये मैं आपको दिखाता हूं जो आप नहीं जानते होंगे। तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट को ही रेफर करना है मुझे। रेफर करने में ध्यान रखना कभी भी पावर नहीं बदलती, पावर ऑलवेज रिमेन सेम। लेकिन मेरे भाई अगर करंट ले जाना है एलवी साइड पे तो 20.5 इंटू एन एच बाय एन एल, ठीक है, 2200 बाय 110 कितना आएगा ये, ये कितना आ जाएगा मेरे भाई, 20 से मल्टीप्लाई हो जाएगा 410 एम्पियर। और अगर वोल्टेज ले जानी है एलवी पे तो 90 वोल्ट ये आ गया। तो ऐसा करके आप पूरा का पूरा टेस्ट रेफर कर सकते हो मेरे भाई, पूरा का पूरा टेस्ट, यानी पैरामीटर रेफर करने से आसान है शुरुआत में टेस्ट को ही रेफर कर लो, ताकि जब पैरामीटर निकालोगे तो बाय डिफॉल्ट किस पे आएंगे, एलवी पे। अब देखो ओसी टेस्ट वाले पैरामीटर पहले निकाल लेते हैं। मैंने बताया था कैसे निकालते हैं। सबसे पहले cos phi naught, cos phi naught कैलसी निकाल लो सब लोग अपना। Cos phi naught power by current into voltage, power यानी कि four by eleven point three six three six आ रहा है, जिससे कि फाई नॉट कितना आ जाएगा बंधु, 68.676 डिग्री। अब आपको आरसी चाहिए तो core loss, sorry V square by core loss. अगर आपको आरसी चाहिए 110 square by 400 that is 30.25, और एक्सएम होता है आरसी बाय tan phi naught, ठीक है, divide by tan 68.676, 11.808 ohm। ये तो आ गए भाई शंट ब्रांच के पैरामीटर। अब आपको अगर, अब आपको अगर शॉर्ट सर्किट टेस्ट के पैरामीटर निकालने हैं, अब अगर आपको मेरे बंधु शॉर्ट सर्किट टेस्ट के पैरामीटर निकालने हैं तो क्या होगा? सबसे पहले वोल्टेज बाय करंट कर लो, वोल्टेज बाय करंट कर लो, इंपिडेंस आ जाएगी, ठीक है। 4.5 बाय 410, 0.01097, ठीक है। फिर रेजिस्टेंस होता है power by current square, power है 808, पावर बाय करंट स्क्वायर, ठीक है, कितना आ रहा है 4.806। अब रिएक्टेंस होती है root Z square minus R square, 9.86, okay. तो ये आ गए हमारे पैरामीटर डायरेक्टली एलवी साइड पे, डायरेक्टली एलवी साइड पे, क्लियर है। अब आगे चलते हैं, अगला टॉपिक हमारा ट्रांसफॉर्मर लॉसेस, ट्रांसफॉर्मर लॉसेस। तो देखो ट्रांसफॉर्मर के अंदर कितने तरह के लॉस होते हैं। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं कोर लॉसेस के बारे में। कोर लॉस के अंदर सबसे पहली कैटेगरी होती है हिस्टेरेसिस लॉस। हिस्टेरेसिस लॉस। अब बंधु ये हिस्टेरेसिस लॉस क्या होता है? जैसे कि आप ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड लगाते हो तो हर हाफ साइकिल के बाद मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन रिवर्स होती है, और जब जब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन रिवर्स होती है तो मैग्नेटिक मटेरियल के जो डाइपोल्स हैं वो भी रिवर्स होते हैं, वो भी रिवर्स होते हैं। और ये डाइपोल रिवर्सल में जो एनर्जी लॉस होती है that is hysteresis loss, that is hysteresis loss. अब देखो मेरे भाई, लास्ट का हाफ आवर चल रहा है, जितने बच्चों ने अभी तक लाइक हिट नहीं किया एक बार लाइक जरूर हिट कर देना, अटेंडेंस लग जाती है, ठीक है, लाइक जरूर हिट कर देना। अब हिस्टेरेसिस लॉस क्या आ रहा है? It is the energy loss, energy loss due to dipole reversal. अब एनर्जी कितनी लॉस होती है हिस्टेरेसिस में? ये होता है area of hysteresis loop into volume. और अगर मैं कहूं भाई पावर लॉस कितना होता है, तो वो होता है energy loss by time period या एनर्जी लॉस इनटू फ्रीक्वेंसी। अच्छा ये बताओ जल्दी से कमेंट सेक्शन में, चैट सेक्शन में, ऐसे कितने लोग हैं जो इस सेशन में शुरू से जुड़े हुए हैं और अभी तक मेरे साथ हैं? ऐसे कौन-कौन स्टूडेंट हैं जो शुरू से अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं? ठीक है, तो area of hysteresis loop into volume into frequency. अब इस पे स्टीनमेट्स ने फॉर्मूला दिया K H B M X into F. ये एक्स की वैल्यू क्या होती है? 2 ली जाती है एज पर न्यू स्टैंडर्ड्स। नए स्टैंडर्ड्स के हिसाब से एक्स की वैल्यू 2 लेनी होती है। और ये जो के एच है, ये के एच बाय डिफॉल्ट वॉल्यूम को इंक्लूड करता है, तो इसके अंदर वॉल्यूम इंक्लूडेड है। और ये जो बी एम है, this is proportional to V by F, V by F. इसीलिए आप ये कह सकते हो hysteresis loss is proportional to V to the power X, F to the power 1 minus X, V to the power X, F to the power 1 minus X. ऐसे ही दूसरे लॉसेस जो होते हैं, that is eddy current losses. The second one is eddy current losses. अब एडी करंट लॉस का एक्सप्रेशन क्या होता है? पहली बात तो ये आते क्यों हैं? ये आते हैं एडी करंट की वजह से। एडी करंट क्यों आता है? क्योंकि टाइम वेरिंग फ्लक्स बनता है कोर के अंदर, जिससे ईएमएफ इंड्यूस होता है और उससे एडी करंट बनते हैं जो कि गोल गोल लूप में घूमते रहते हैं। अब एडी करंट लॉस का हम लोग फॉर्मूला ऐसा लिख देते हैं, और ये जो फॉर्मूला है वॉट पर मीटर क्यूब है, यानी पर यूनिट वॉल्यूम है।
तो हम फॉर्मूला ऐसा लिख देते हैं, ये जो के ई है ना, ये बाय डिफॉल्ट इसमें रेजिस्टिविटी भी आ गई, इसके अंदर वॉल्यूम भी आ गई मटेरियल की, और इसके अंदर थिकनेस ऑफ लेमिनेशन भी आ गई। ये सारी चीजों को एक कांस्टेंट के अंदर इंक्लूड कर दिया, एक कांस्टेंट के अंदर इंक्लूड कर दिया, तो लिख दिया K E F square into B M square, K E F square into B M square. और again B M is proportional to V by F, तो वी स्क्वायर। अब मेरे भाई देखो क्या होता है, देखो क्या होता है, अगर V बाय एफ को कांस्टेंट रख लिया जाए तो हमारा बी एम जो है वो कांस्टेंट हो जाता है। बी एम अगर कांस्टेंट हो जाता है तो हिस्टेरेसिस लॉस फ्रीक्वेंसी के proportional, eddy current loss frequency square के प्रोपोर्शनल, जिसका मतलब iron loss is K one into F plus K two into F square. तो iron loss by frequency is K one plus K two F, K one plus K two F, K one plus K two F. और मेरे दोस्त चिंता मत करो, gate से पहले ऐसे बहुत सेशन लगने वाले हैं, आप लोग एंजॉय करो, सीखते जाओ, बाकी सारी चीजें मुझ पे छोड़ते जाओ, बाकी सारी चीजों का ध्यान मैं रख लूंगा। आप लोगों का काम है सिर्फ पढ़ाई करना, उसमें मुझे डिसअपॉइंट मत करना, मेहनत में कमी नहीं होनी चाहिए, बाकी जो चीज की जरूरत पड़ेगी वो देने के लिए मैं हूं, ठीक है। तो इस तरीके से, इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉस को अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉसेस को अलग-अलग किया जा सकता है by this method, by this method. अब बाकी के लॉस क्या होते हैं मेरे भाई? दूसरा लॉस होता है that is your copper loss. अब कॉपर लॉस के अंदर क्या होता है? कॉपर लॉस लिखा जाता है I one square R one plus I two square R two. तो इसको I one square R zero one भी लिख सकते हैं या ये भी। अब देखो ये जो P C U F L होता है ये कैसे लिखोगे? प्राइमरी साइड का rated current square into R zero one या सेकेंडरी साइड का rated current square into R zero two. और इसकी जो पर यूनिट वैल्यू होती है, copper loss at full load in per unit is actually equal to R P U. ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो कि हमें एफिशिएंसी कैलकुलेशन में मदद करता है, जो कि हमें एफिशिएंसी कैलकुलेशन में मदद करता है। और मेरे भाई अगर पर यूनिट सिस्टम क्लियर नहीं है तो Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना, क्योंकि उसके अंदर, उसके अंदर मैंने पर यूनिट का एक लेक्चर पूरा कराया हुआ है, बेसिक से विद क्वेश्चन कराया है, तो वो आप देख सकते हो। अब इसके बाद और कौन सा लॉस होता है? इसके बाद फालतू लॉस होते हैं, that is stray load loss. ये क्वेश्चन में यूज नहीं होते। स्ट्रे लोड लॉस का मतलब क्या होता है मेरे भाई? जो आपका फ्लक्स कोर से लीक करके ट्रांसफॉर्मर के टैंक को लिंक कर गया और ट्रांसफॉर्मर के टैंक में एडी करंट बना दिया, ट्रांसफॉर्मर के टैंक में एडी करंट बना दिया, उससे आने वाले लॉस को कहते हैं stray load loss, stray load loss, ठीक है। और चौथा होता है डाइलेक्ट्रिक लॉस। ये हिस्टेरेसिस जैसा ही होता है, लेकिन ये मैग्नेटिक की जगह इलेक्ट्रिक डाइपोल में होता है। ये मैग्नेटिक डाइपोल में ना होके किसमें होता है? इलेक्ट्रिक डाइपोल में, but it is similar to your hysteresis loss, ठीक है। अब देखो question, in a test for determination of losses of a 440 volt 50 hertz transformer, the total core loss were found to be 2500 at normal voltage and frequency. Now when the applied voltage and frequency are 220 25 hertz, the losses are 850. अब देखो कभी भी कोर लॉसेस वाले क्वेश्चन आ जाए, सबसे पहला ये काम चेक करना कि V by F constant है या नहीं। V by F, तो मैंने पहले निकाला V1 by F1, तो ये आया 440 बाय 50 यानी 8.8। फिर हमने निकाला V2 by F2, 220 by 25, again 8.8, जिससे हमें यह मालूम चल गया बंधु कि V by F is constant, V by F is constant. अगर ऐसा हुआ तो हिस्टेरेसिस लॉस फ्रीक्वेंसी के proportional, eddy current loss frequency square के प्रोपोर्शनल। अब मैं क्या कहता हूं कि पहले ये ढाई हजार था, सॉरी 50 पे था ना ढाई हजार, और फिर ये हो गया साढ़े आठ सौ। अब यहां से मेरे भाई आप क्या कर सकते हो, के वन और के टू निकाल सकते हो। तो ये जो सेकंड इक्वेशन है अगर इसमें टू मल्टीप्लाई कर दें तो ये क्या हो जाएगी सत्रह सौ। अब इसे पहली वाली इक्वेशन में से सब्ट्रैक्ट कर लो, ये एक बार आ गया तो के वन, के वन कितना आएगा, के वन आ जाएगा पच्चीस सौ, ये बीस पे गया सोलह सौ, नौ सौ, नौ सौ बटे पचास, अट्ठारह। तो अब ये पूछ रहा है नॉर्मल लॉस पे हिस्टेरेसिस और एडी करंट कितना कितना होगा, ये होगा नौ सौ और बचा हुआ होगा एडी करंट सोलह सौ। ठीक है, सोलह सौ और नौ सौ। Answer will be C, answer will be C. ठीक है, ये क्लियर हुआ। अब देखो मेरे भाई, ये वाला जो क्वेश्चन है, ये वाला जो क्वेश्चन है ये मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं। कल हम लोग सबसे पहले यही क्वेश्चन देखेंगे। अभी मैं आगे बढ़ रहा हूं। अब बात आ रही है एफिशिएंसी की। तो देखो ट्रांसफॉर्मर की जो एफिशिएंसी होती है वो कैसे गिवन होती है, ये ऐसे दी जाती है, X K V A cos phi by X K V A cos phi plus P I. अब यहां पे एक्स क्या होता है, X is the fractional loading, X is the fractional loading. ठीक है, कि कितना, कितना फ्रैक्शन ऑफ फुल लोड हमने लगाया है, कितना फ्रैक्शन ऑफ फुल लोड हमने लगाया है, दैट इज एक्स। जैसे कि अगर आप हाफ लोड लगाएंगे तो आप एक्स को लोगे पॉइंट फाइव, फुल लोड लगाओगे तो x को लोगे वन। अब ऐसे ये जो केवीए लिखा है फॉर्मूले में, ये क्या है? KVA is basically KVA rating of transformer. ये ट्रांसफॉर्मर की आपकी केवीए रेटिंग है मेरे भाई, ठीक है, केवीए रेटिंग है ये आपकी। अब क्या होता है कि जब एफिशिएंसी निकालते हैं और उसकी मैक्सिमम वैल्यू की बात करते हैं, मैक्सिमम एफिशिएंसी ऑकर्स एट, ये दो सूरतों में होती है, पावर फैक्टर वन हो जाए और ये जो लोडिंग है <coughs> ये हो जाए P I by P C U F L. अगर इतना लोडिंग हो जाए, अगर इतना लोडिंग हो जाए और कॉस फाई हो जाए वन, तो एफिशिएंसी हो जाती है मैक्सिमम, एफिशिएंसी हो जाती है मैक्सिमम, ठीक है। तो मेरे भाई एफिशिएंसी के अंदर तो अगर इतना नॉलेज है that is more than sufficient. यहां पे हंड्रेड परसेंट और लिख लेंगे, ठीक है। और तो मेरे हिसाब से एफिशिएंसी के अंदर कुछ भी नहीं आता है, ठीक है। तो आयरन लॉस हमें पता है कैसे निकालते हैं, हिस्टेरेसिस प्लस एडी करंट, और यहां पे P C U F L भी हमें पता है कैसे निकालते हैं। अच्छा एक चीज याद रखना, ये P C U F L in per unit is actually R P U, ठीक है। अब देखो यहां पे मैं बात कर लेता हूं ऑल डे एफिशिएंसी की। ऑल डे एफिशिएंसी क्या होती है आपकी? ये होती है energy output by energy input. अब ये एनर्जी आउटपुट कैसे आती है? अलग-अलग टाइम पे जो पावर आ रही है, पावर इंटू टाइम करके, पावर इंटू टाइम करके आप क्या निकालते हो? आउटपुट एनर्जी, आउटपुट एनर्जी, ठीक है भाई। और जब आप लॉसेस की बात करोगे तो एनर्जी इन कोर लॉस कैसे आएगी? एनर्जी इन कोर लॉस आएगी पी कोर इंटू सीधे 24 आवर। और एनर्जी जब कॉपर लॉस की निकालोगे तो अलग अलग टाइम पे कॉपर लॉस लेके इनटू टाइम, इनटू टाइम। तो ये जो ईटा ऑल डे बनेगा that is basically energy output by E core plus E copper, by E core plus E copper. ठीक है, <coughs> ये क्लियर है? अब मेरे भाई तुम लोग एक एक कमेंट 50-50 बार डालोगे तो मैं रिप्लाई क्या करूंगा, ठीक है। अब देखो ये वाला जो क्वेश्चन है that is again a homework for you. तो मेरे भाई आपके लिए मैंने दो क्वेश्चन होमवर्क के छोड़े हैं, या तीन कर लो, तीन क्वेश्चन होमवर्क के लिए दे रहा हूं। अब ये तीन क्वेश्चन, ये तीन क्वेश्चन कल मॉर्निंग के सेशन में डिस्कस होंगे, क्योंकि हमारा जो फेस्टिवल है वो कल कंटिन्यूड रहेगा। कल सुबह नौ बजे, कल सुबह नौ बजे जब हम कंटिन्यू करेंगे तो ये तीन क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ये तीन क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे मेरे भाई, ठीक है। अब देखो अगर आप हमारे जो न्यूली स्टार्टेड बैचेस हैं, न्यूली स्टार्टेड बैचेस हैं उसका हिस्सा बनना चाहते हो तो आज ही Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, और नहीं भी ज्वाइन करना चाहते तो भी थ्री फेज पढ़ सकते हो, free of cost, per unit system पढ़ सकते हो, ट्रांजिएंट नेटवर्क का टाइम, अ, इसके बाद एसी एनालिसिस नेटवर्क का, मॉसफेट एनालिसिस, सिग्नल के क्वेश्चन, नेटवर्क के क्वेश्चन, मशीन के क्वेश्चन, ये सब चीजें अगर देखना चाहते हो तो Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना। और अगर ज्वाइन करना है बैच तो gate & ESE पे क्लिक करेंगे, देन गेट Subscription। अगर आप फाइनल ईयर या ड्रॉपर हो तो, तो वन ईयर प्लान ले लो, gate और ESE दोनों एग्जाम दे पाओगे। और अगर सेकंड या थर्ड ईयर हो तो टू ईयर प्लान ले लो, ये वाला वन टू फाइव जीरो वाला, और आप अपना कॉलेज एग्जाम के साथ साथ gate ES निकाल पाओगे। और ये Subscription लेते समय कोड याद रखना अंकित ESE, इससे टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा and I will guide you throughout your journey. You can pay by credit, debit card, EMI, net banking और या फिर HDFC debit card EMI और Bajaj Finserv debit card EMI.
ठीक है। और मेरे भाई ये जो टेलीग्राम चैनल है यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा लेक्चर का, आज वाले सेशन का पीडीएफ भी अभी डाल दूंगा यहाँ पे। और मेरे भाई Unacademy पे मेरी प्रोफाइल है, इसको फॉलो कर लेना ताकि जो भी फ्री कंटेंट है उसका बेनिफिट आपको मिलता रहे। अब मिलेंगे कल सुबह 9 बजे, पहले होमवर्क सॉल्व करेंगे, then voltage regulation, auto transformer, three phase transformer, ये सारी चीजें कल डिस्कस करेंगे। Thank you everybody.